Hello and welcome to Khel Now TV. मैं आपका होस्ट आयुष और एक बार फिर से हमारे साथ जुड़ गए हैं मोहित भाई। India vs Chinese Taipei का kabaddi मुकाबला शुरू होने वाला है। पूल स्टेज अभी चल रहा है और अब इंडियन टीम यहां से जाकर एडवांस करना चाहेगी जीत के साथ ही सेमीफाइनल में, जहां पर एक बड़ा मुकाबला हो सकता है या तो पाकिस्तान के खिलाफ या ईरान के खिलाफ। लेकिन आज एक बड़ा मुकाबला अभी खेला जाएगा और दूसरा मुकाबला इंडियन मेंस टीम दोपहर में डेढ़ बजे से खेलेगा जापान के अगेंस्ट, लेकिन कुछ ही देर में मुकाबला शुरू हो जाएगा। मोहित भाई, अ, सबसे पहले तो Chinese Taipei एक ऐसी टीम है जो हम खेल चुके हैं दो महीने पहले asian kabaddi championship में, तो उस लिहाज से क्या लगता है इजी होने वाला है कि थोड़ा टफ कंपटीशन रहेगा?
अ, भाई मैच तो शायद इजी होने वाला है, टफ नहीं रहेगा, क्योंकि एशियन चैंपियनशिप में पहले ही ये भारतीय टीम उसको हरा के आ चुकी है।
बिल्कुल।
लेकिन अपने आप को कठोर साबित करना पड़ेगा कि हम दृढ़ निश्चय से आए हैं। जैसे कल गलतियां की थी, नितेश को साइड कर दिया था, बाहर बिठा दिया था, वो सारी गलतियां ना करके, क्योंकि इंजरी के चांस रहते हैं ऐसी ऐसी टीमों के साथ, और आगे जो सेमीफाइनल फाइनल मैच होने हैं तो बड़े मेजर मैच और वही इंपॉर्टेंट मैच है, तो वो चीज़ सबसे अहमियत है, देनी पड़ेगी और हर मैच को अहमियत देनी पड़ेगी, क्योंकि आप चाहे चाहे चाइना हो, चाहे आप थाईलैंड मान लो या कोई भी टीम मान लो, लेकिन आपको स्ट्रोंग बन के ही उतरना पड़ेगा।
बिल्कुल। देनी पड़ेगी। हाँ जी बिल्कुल।
आप अपने आप को लूज नहीं दिखा सकते या अपने आप को लूज प्रस्तुत नहीं कर सकते किसी भी टीम के सामने।
बिल्कुल। और अ, मतलब अभी तक जो देखा गया है इंडिया ने वन साइडेड जीत हासिल करी और उसका बहुत सारा क्रेडिट जाता है अभी तक जिस तरह से हमारे रेडर्स खेले, क्योंकि अ, अगर हम बात कर ले डिफेंडर्स की तो नितेश पिछले मैच में उनका अप्स एंड डाउन से भरा रहा था मैच, ज्यादा पॉइंट लूज भी किए थे, छह पॉइंट कलेक्ट भी किए थे, जो कि डिफेंस के लिहाज से काफी ज्यादा है। सुपर फाइव लगाया था, हाई फाइव लगाया था। अ, इसके अलावा परवेज भैंसवाल तीन पॉइंट लिए थे, नितिन रावल लेट आए थे लेकिन एक पॉइंट अपने नाम किया था, और विशाल भारद्वाज और सुनील की जोड़ी ने दो दो पॉइंट अपने नाम किए थे। तो ओवरऑल कॉम्पैक्ट एक अच्छा प्रदर्शन डिफेंडर्स के द्वारा। लेकिन अगर हम रेडर को देखें, रेडर रेडिंग में देखें तो, तो pawan Sherawat के कल चार पॉइंट थे, नवीन के छह, अर्जुन के छह और सचिन आए थे लेट, पांच पॉइंट लेकर गए। आकाश शिंदे भी लेट मैट पर उतारे गए थे, सात पॉइंट अपने नाम करके गए। असलम इनामदार छह पॉइंट, एक बार फिर से इन्होंने जो कारनामा इनको करने के लिए दिया जाता है, जो इनको जिस वजह से टीम में शामिल किया गया है, क्विकनेस लाएं, अगर मल्टी पॉइंट रेट कलेक्ट करनी है तो वहां पर असलम इनामदार का रोल काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, तो उन्होंने बखूबी निभाया है। लेकिन Chinese Taipei के अगेंस्ट, अगेंस्ट गेम होने वाला है इजी, लेकिन जब ईरान के अगेंस्ट खेलेंगे तो देखिए रणनीतियां तो वहां बनना शुरू होंगी, क्योंकि वहां पर ईरान टीम कोई कमी नहीं छोड़ने वाली है।
बिल्कुल भाई, ईरान टीम के साथ हमें और ज़्यादा स्ट्रोंग रहना पड़ेगा। जैसे अब तक के जितने ही मैच थे या जितने मैच हो चुके हैं या आज भी जो मैच हो, हो रहा है चाइना के साथ, तो वो भी मैच इजीली है।
बिल्कुल। हम्म।
लेकिन कल का दिन और परसों का दिन बड़ा अहम दिन है और इस दिन में, इन दिनों में ही पता लगेगा कि क्या कितना हमारे सामने कंपटीशन है, क्योंकि ये चार साल का निचोड़ इन दो दिनों में पता लग जाएगा कि ये जो 2022 का एशियन गेम है उसमें आपने कितनी प्रिपरेशन की है, कितना क्या किया है, तो ये सारी चीज़ें हैं।
बिल्कुल। बिल्कुल। प्रिपरेशन की है।
और ईरान एक स्ट्रॉन्ग टीम है, आप हल्के मत लेना, क्योंकि हमारी भारतीय टीम एशियन चैंपियनशिप में फाइनल मैच में आपने भी देखा होगा काफ़ी ज़्यादा लड़खड़ा गई थी, क्योंकि वो जल्दबाजी कर दी थी।
बिल्कुल। थोड़ा सा लड़खड़ा गई थी, लड़खड़ा गई थी लास्ट में आके। बिल्कुल।
कल भी हमने देखा, जैसे आप नितेश की बात कर रहे हो, नितेश ने अच्छे टैकल किए, शक नहीं है, लेकिन एडवांस टैकल के लिए टीम इंडिया को नहीं जाना होगा, क्योंकि जी बिल्कुल, क्योंकि एडवांस टैकल ही, आप टैकल भले दो करो लेकिन बिल्कुल स्टिक करो।
थोड़ा बचना पड़ेगा वहां से। बिल्कुल।
अगर आप दो टैकल करके अगर चार पॉइंट गवा रहे हो तो आपको माइनस में धकेलते हो, और आगे आने वाले मैचों में ऐसे ऐसी ऐसे ऐसे टैकल से बचना होगा, क्योंकि आपके सामने दो टीम पाकिस्तान और ईरान, और ये आज का मैच डिसाइड कर देगा, क्योंकि उनके भी मैच हो गए और फाइनल सेमीफाइनल किसके साथ आ रहा है और फाइनल किसके साथ आ रहा है।
ईरान होने वाली है, बड़ी टीमें होने वाली हैं। बिल्कुल। बिल्कुल, और आठ बजे मुकाबला शुरू होना था, लेकिन अभी तक मैच शुरू नहीं हुआ है ऑफिशियल टाइमिंग्स के अकॉर्डिंग। लेकिन इंडियन टीम दूसरे अगर स्पोर्ट्स की बात करी जाए तो आर्चरी में सेमीफाइनल मुकाबला खेल रहा है इंडोनेशिया के अगेंस्ट, और वहां पर ज्योति सुरेखा वेनम जिन्होंने कल गोल्ड मेडल जीता था कंपाउंड इवेंट में, वो कंपीट कर रही हैं। और दूसरी तरफ बैडमिंटन का एक्शन लगातार चल रहा है, क्वार्टर फाइनल मुकाबले चल रहे हैं और पीवी सिंधु चाइना के प्लेयर के अगेंस्ट मुकाबला खेल रही है, हालांकि थोड़ा पीछे चल रही है, लेकिन पीवी सिंधु जैसा कैरेक्टर लेके आती है, ज्यादा पीछे रहने नहीं वाली है। चलिए, ये तो रही बात बाकी सारे स्पोर्ट्स की। हम आपको लगातार अपडेट देते रहेंगे कि क्या हाल चल रहा है इंडिया का बाकी सारे स्पोर्ट्स में भी, और आज दिन भर में काफी सारा एक्शन भी देखने को मिलेगा। कल हमने कई सारे गोल्स के एक्सपेक्टेशन करी थी, नीरज चोपड़ा ने एक बार फिर से करके दिखा दिया अट्ठासी दशमलव आठ आठ के थ्रो के साथ, लेकिन उससे ज्यादा इंप्रेस किया किशोर कुमार जैना ने, जो वर्ल्ड लेवल पर जब हम वर्ल्ड चैंपियनशिप देख रहे थे मोहित भाई, तो चौथे नंबर पर थे, जब वहां पर जर्मनी के और चेक रिपब्लिक के जो थ्रोअर थे, जो जो कदकाठी में और डील डॉल में काफी ज्यादा स्ट्रांग होते हैं, वहां पे आके नंबर चार फिनिश किया था। और कल हमने देख लिया नंबर दो पर फिनिश किया था और अपने करियर का सबसे बेस्ट थ्रो फेंका है।
मेरे को नहीं पता, नाम याद नहीं है, लेकिन मैंने भी कल एक न्यूज़ देखी थी, एक हंड्रेड मीटर में भी पहले नंबर पे है, एक बंदे ने कई गेमों में पार्टिसिपेट कर रखा है और वो शायद पिचहत्तर साल या ऐसा कुछ वहां पर कुछ था, मेरे को याद नहीं आ रहा उस बंदे का नाम।
बिल्कुल।
ऐसे ऐसे टैलेंट है इंडिया में, आप एक बार देखना, इसको सर्च करेंगे और आपको बताएंगे उसका नाम, क्योंकि उसने बहुत सारे इवेंटों में पार्टिसिपेट किया था।
बिल्कुल पार्टिसिपेट किया है।
जी।
बिल्कुल, और कुछ ही देर में kabaddi का एक्शन शुरू हो जाएगा, लेकिन उससे पहले थोड़ा सा अगर हम इवैल्यूएट करें देखे इंडियन टीम कहाँ लूज पड़ रही है। देखिए स्ट्रॉन्ग पॉइंट तो हमने बार बार बता ही रहे हैं, लोगों के सामने बता ही रहे हैं, जितने भी लोग हमारे साथ जुड़े हैं उनको बता ही रहे हैं, लेकिन कहाँ कहाँ वीक पड़ रही है आपके लिहाज से?
मेरे लिहाज से अगर टीम इंडिया की बात करें kabaddi की तो मैं एक एडवांस टैकल के लिए ना जाए, अपने आप को संयम करे। जैसे कल जो हमने मैच देखा थाईलैंड के खिलाफ, तो नवीन का एंकल होल्ड किया उन्होंने, और पवन पवन तो चलो एक अच्छे प्लेयर है, उनको उनका टैकल नहीं हुआ, डिफेंस किए थे, लेकिन पवन को ऐसी गलती नहीं करनी चाहिए ना, क्योंकि आप आपका जो फर्स्ट सेवन खेलेगा ना, जो हमारे सेमीफाइनल फाइनल होने वाले हैं, उसमें आपके उसमें अच्छा मौका मिलेगा।
बिल्कुल। हाँ, पवन ने डिफेंस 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 में लूज किए थे पॉइंट, नहीं करनी चाहिए। और दूसरी तरफ kabaddi का एक्शन शुरू हो गया है, पहली रेड लेकर आए हैं pawan Sherawat, इंडिया के pawan Sherawat. मैच शुरू हो चुका है आपका सोनी लिव स्ट्रीम टू पर दिखाई देगा ये मैच। pawan Sherawat पहली रेड लेकर आते हुए और पहला टच पॉइंट भी क्लेम कर रहे हैं यहां पर। क्या पॉइंट किया है या नहीं, नहीं दिया गया है।
देख नहीं, रेफरी ने रेफरी ने नहीं दिया है पॉइंट, लेकिन काफी अच्छी किक थी पवन की, और पवन अपनी इस किक से जाने जाते हैं काफी अच्छे से।
बिल्कुल।
और जो है चाइना के है
Chinese Taipei के खिलाड़ी है लम...
बहुत अच्छे हैं। आप आप इनकी स्किल्स देखो, स्पीड देखो, इनमें स्पीड के इनमें स्किल्स कम है। और वो चाइना के 11 नंबर के जर्सी के प्लेयर pawan Sherawat को ही आउट कर गए। pawan Sherawat, ऐसी गलतियों से हमें बचना पड़ेगा बार बार।
और डिफेंस डिफेंस में ही कल बार बार आउट हुए थे और पहला पॉइंट Chinese Taipei के पक्ष में गया है, जो कि अमूमन हम देखते नहीं है।
जी।
मोहित भाई, ज्यादातर हम यही देखते हैं कि Chinese Taipei के अगेंस्ट जैसा टीम खेलती है वैसा काफी शानदार परफॉर्मेंस रहता है, लेकिन इसके बावजूद पहला पॉइंट जो रहा है और नवीन ने इंडिया को पहला पॉइंट दिला दिया, इंडिया का खाता खुल गया है यहां पर।
काफी अच्छा लग रहा है नवीन का जो बॉडी लैंग्वेज, रोहित पायला नहीं बोलते थे कि बॉडी लैंग्वेज पता बता देती है प्लेयर की कि क्या कर रहे हैं।
बता देती है।
और डिफेंस का अच्छा विशाल भारत और नितेश की जोड़ी ने एक टैकल और कर दिया है।
Chinese Taipei के बारह नंबर के खिलाड़ी को गोद ले लिया है भारत ने।
और सच में ये कॉम्बिनेशन टैकल होते हैं जो नितेश और विशाल भारद्वाज ने किया, काफी अच्छा टैकल था।
बिल्कुल।
इन्हीं इस कॉम्बिनेशन से हम किसी को भी कुछ कर सकते हैं।
और अर्जुन देसवाल के ऊपर शानदार टैकल और आउट हो गए हैं।
और दाई मारी और
ये डिफेंस, इस डिफेंस की हम बात कर रहे थे, मेरे ख्याल से हल्के में ले लिया इन्होंने, कैजुअली ले लिया Chinese Taipei को।
और हमारे पास हमने जो टीम इंडिया का फर्स्ट सेवन वही उतारा है जो कल था, पहले था, लेकिन दो दो का स्कोर बराबर करना, चलो ये स्टार्टिंग है, पर टीम इंडिया को पहले 20 मिनट,
कल था। पर हम पर हम मोहित भाई ये Chinese Taipei के अगेंस्ट हम एक्सपेक्ट नहीं करते। अगर ये ईरान होती तो हम कह रहे होते कि दो दो चल रहा है, बहुत अच्छा गेम चल रहा है।
हाँ यही चीज है, लेकिन कोई नहीं, अभी तो शुरू स्टार्टिंग हुआ है और ये रेडर आउट हो गया और ये क्लेम कर रहे हैं रिव्यू, रिव्यू शायद होगा नहीं होगा। आज सुरजीत दिख रहे हैं हमें टीम इंडिया में, राइट कवर सुरजीत दिख रहे हैं और ये रिव्यू ले लिया चाइनी चाइनीज टीम ने।
बिल्कुल।
जी, और ये टच का क्लेम कर रहे थे रिव्यू में चार नंबर की जर्सी में, और सुरजीत मना कर रहे थे।
और मेरे ख्याल से लॉबी में गए हैं तो उतना इनको कुछ ना कुछ तो टच फील हुआ है, तभी ये लॉबी में गए हैं, तभी इन्होंने चांस लिया है।
देखते हैं क्या होता है। ये हाँ, और ये कभी कभी है ना डिफेंडर को पता नहीं चलता, कभी कभी रेडर का हाथ लग जाता है, किट के जो किट पहन रखी है, जो जर्सी पहन रखी है, उसको लग जाता है, तो पता नहीं चलता।
पता नहीं चलता है, हल्की सी उंगली छू जाती है। बिल्कुल, हाँ जी।
और रिव्यू रिव्यू अभी पेंडिंग है, कहीं ना कहीं तो रिव्यू देख रहे होगे और उसके मुताबिक ही यहाँ पर फैसला आएगा। अभी पेंडिंग पड़ा हुआ हमारा।
अभी भी रेफरीज चेक कर रहे हैं कि क्या वो डिसीजन चेंज किया जाएगा या नहीं। और दूसरी तरफ एक भारतीय टीम जो कि गोल्ड के लिए खेल रही है, कंपाउंड विमेंस टीम फाइनल में पहुंच गई है इंडोनेशिया को मात देकर। वन साइडेड अफेयर था और एक बार फिर से इंडियन आर्चरी टीम ने करके दिखा दिया है, फाइनल में एंटर कर लिया है जहां पर गोल्ड की दावेदारी पेश करेगी। यहां पर दूसरी तरफ kabaddi का एक्शन जबरदस्त चल रहा है। बहुत सारे लोग हमसे कह रहे हैं कि Chinese Taipei की जगह ताइवान बोलो भाई। हाँ बिल्कुल यार, ताइवान बोलेंगे तो ताइवान, Chinese Taipei नहीं बोलेंगे, चलो ठीक है। ताइवान पीछे चल रही है अभी थोड़ा सा, अगर ये पॉइंट भारतीय टीम के पक्ष में गया, लेकिन जिस तरह की स्कोर लाइन है, अगर तीन दो भी होता है तो इंडियन टीम से हम चाहेंगे कि लगातार पॉइंट कलेक्ट करे और बड़े मार्जिन से जीते, जहां अभी हमने दो जीत देखी है मोहित भाई।
बिल्कुल, और आज ये ताइपान जो ताइवान जो बोल रहे हैं आप लोगों के, ताइवान की जो टीम है, लेकिन मैं एक्सेप्ट नहीं कर रहा था कि ऐसा मुकाबला होगा स्टार्टिंग में, क्योंकि हमारे स्टार्टिंग में जो प्लेयर खेल रहे हैं, फर्स्ट सेवन खेल रहे हैं, इनमें किसी में भी कमी नहीं है।
ताइवान, ताइवान बिल्कुल
आप पवन सहरावत को, आप पहली बीस मिनट तो आप pawan Sherawat को, नवीन को या अर्जुन देसवाल, आपके पास तीन भयंकर मतलब बहुत अच्छे राइडर है, आप इनको खुला क्यों नहीं छोड़ते?
नहीं है, रेडर है बिल्कुल।
दो राइडरों को तो खुला छोड़ना चाहिए, और एक पवन को या सेफ रखो या नवीन को सेफ रखो, अर्जुन देसवाल को साथ साथ वो करो। और ये पॉइंट इंडिया को मिलता हुआ जी,
और रेफरल भी गवा दिया इसी के साथ Chinese Taipei ने स्टार्टिंग के तीन मिनट में ये रेफरल गवा दिया है और कोई कंक्लूसिव डिसीजन तक रेफरी नहीं पहुंच पाया। इस बीच pawan Sherawat रेड पर जाते हुए पांच का डिफेंस तो बोनस अवेलेबल नहीं होगा, लेकिन pawan Sherawat में काबिलियत है मल्टी पॉइंट रेड करने की, हाई फ्लायर कहलाए जाते हैं। और इसी के साथ हम देखेंगे पहला पॉइंट रेड से आ सकता है या नहीं, टच पॉइंट आ सकता है या नहीं, ये देखेंगे। पहला पॉइंट हालांकि नवीन पहले ही रेड में ला चुके हैं, लेकिन बोनस से आया था। देखना होगा क्या इंडिया के कप्तान, और ये पहला पॉइंट दिला दिया है रेड में। टिपिकल जो रेड होती है वहां पर इंडियन टीम चार दो से आगे हो गई है,
और काफी काफी अच्छा स्ट्रगल किया था pawan Sherawat ने, जंप लगाया था, थाई होल्ड करने की कोशिश थी दूसरी टीम के खिलाफ, लेकिन काफी अच्छा जंप लगाया और एक पॉइंट लेने में अच्छे रहे काफी।
बिल्कुल कामयाब हो गए बिल्कुल।
और ये
काफी ज्यादा तेजी आप देख रहे हैं, मूवमेंट, लेग मूवमेंट भी कर रहे हैं और
आज आज जो ये टीम है ताइवान की, तो आप इसमें देखो ये ठहराव कर रहे हैं और ये मतलब जल्दी जा नहीं रहे या रेडिंग डिपार्टमेंट में सेफ आ रहे हैं और डिफेंस की कोशिश ज़्यादा कर रहे हैं, क्योंकि एक टैकले कर चुके हैं अर्जुन देसवाल को।
बिल्कुल ताइवान, हाँ जी। बिल्कुल।
और पवन दोबारा रेड पे आते हुए, पवन के अच्छे मूवमेंट है, इसमें कोई शक नहीं।
बिल्कुल।
और पवन दो पॉइंट, I think दो पॉइंट ले,
और ये दो पॉइंट लेकर गए, दो पॉइंट आराम से लेकर गए हैं और कहीं ना कहीं पहला ऑल आउट भारतीय टीम दे सकती है। दो इजी पॉइंट pawan Sherawat ने कलेक्ट कर लिए हैं, लगातार दो रेड और तीन पॉइंट लेकर गए हैं पवन। तो कहीं ना कहीं आज पवन काफी ज्यादा ऊंचाइयों पर उड़ने वाले हैं।
ये होना भी चाहिए क्योंकि आप अगला मैच सेमीफाइनल के लिए जा रहे हो तो अपना आज का मैच जो पूल का मैच है वो अच्छा खेल के दिख जाए, क्योंकि टीम का हौसला बढ़ेगा।
बिल्कुल। जय, बिल्कुल।
और पवन एक कैप्टन की दावेदारी पूरी तरह निभा रहे हैं एक अच्छे प्लेयर की तरह।
बिल्कुल।
आ, लेकिन मेरे को ये डर है कि बस डिफेंस में लूज नहीं होना चाहिए। अपने इंडिया ने एक ही टैकल किया लेकिन सॉलिड टैकल था और दोनों कॉर्नर का कॉम्बिनेशन टैकल था।
कॉम्बिनेशन टैकल था, लेकिन अभी तक टैकल दोनों तरफ से मोहित भाई एक एक देखने को मिला है। तो अभी डिफेंस में देखना होगा। देखिए रेडिंग हमारी बहुत स्ट्रांग है, जैसा मैं अभी थोड़ी देर पहले भी बोला था मैच शुरू के पहले कि रेडिंग हमारी स्ट्रांग है।
जी जी।
यहां पर हमें जो जगह भरनी है वो डिफेंस में भरनी है कि हम यहां से सुपर टैकल अपॉर्चुनिटी और सुपर टैकल क्या है, सुपर नहीं होगा। और ये पहला ऑल आउट दे दिया गया है pawan Sherawat ने एक बार फिर से मल्टी पॉइंट रेड करते हुए Chinese Taipei को पहला ऑल आउट दे, दे, दे दिया है यहां पर और आठ दो से भारतीय टीम आगे हो गई है स्टार्टिंग के पांच मिनट में ही। और मैं कहूंगा थोड़ा सा कैजुअल हो गए, थोड़ा सा टाइम ले लेना चाहिए था यहां पर Chinese Taipei को, क्योंकि आप pawan Sherawat जैसे लंबे
ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट देखो आप ये देखो कि ताइपे की टीम के जो डिफेंस है वो रुक के खेल रहे हैं। किया था स्ट्रगल पूरा किया था पवन के साथ, लेकिन पवन में स्किल सी इतनी है और सुरजीत का डैश, सुरजीत ने बहुत अच्छा ब्लॉक किया है। ये डिफेंस है क्योंकि हमारे पास डिफेंस में बहुत सारी चीजें हैं, जैसे सुरजीत नहीं है तो सुनील है, सुनील परवेज की जोड़ी है, नितेश काफी अच्छा खेल रहे हैं, विशाल भारद्वाज ने जो चैंपियनशिप में गलतियां की थी वो यहाँ नहीं कर रहे, अपने आप को रोक रहे हैं।
सुनील है, बिल्कुल। यहां नहीं कर रहे। और इस बीच नवीन, नवीन कुमार गोयत, naveen express रेड पर जाते हुए और बोनस का अटेम्प्ट कर रहे हैं, ज्यादा अंदर जाने की कोशिश करनी है। तो पहला अटेम्प्ट, पहला टच करने का प्रयास था और बोनस मेरे ख्याल से मिल गया। यहां पर बोनस खुला छोड़ दिया था और पहला बोनस लाते हुए
नवीन का ये दूसरा पॉइंट है, लेकिन बोनस पहला है। नवीन में भी काफी अच्छा क्वालिटी है, टैलेंट है, या ये बहुत अच्छी उनकी एक टो टच की बहुत अच्छी है।
टोटल
जैसे पवन में हाई फ्लायर है, किक भी अच्छी लगाते हैं, वैसे ही चार नंबर चार नंबर की जो चार नंबर है, काफी अच्छी, और सुरजीत ने फिर ब्लॉक कर दिया।
ताइवान के चार नंबर के खिलाड़ी।
ये देखो,
और भंवर में फंस गए, भंवर में फंस गए और चारों ओर से घेर लिए गए थे।
ये ये होती है एक एक टीम गेम, एकजुटता कि सुरजीत आए, सुरजीत के वहां से निकल गए थे, लेकिन राइट कॉर्नर से नितेश और विशाल भारद्वाज दोनों आ गए।
बिल्कुल। नितेश भारद्वाज, नितेश विशाल भारद्वाज, नवीन ने भी बखूबी उनका साथ निभाया। हालांकि तीन लोगों में हो जाना था, लेकिन टीम एज अ टीम खेल रहे हैं, बहुत शानदार। और पहला पॉइंट यहां से, एक और पॉइंट यहां पर कलेक्ट कर लेंगे मेरे ख्याल से।
नवीन की काफी अच्छा स्टाइल है। और आज इंडिया, देखो ये एक बात है कि हमने एक स्टार्टिंग के पाँच मिनट या तीन मिनट ऐसा रखा कि अर्जुन देसवाल का टैकल हो गया, या हमने डिफेंस में पॉइंट लूज नहीं किया, या किया था, एक पवन ने दिया था स्टार्टिंग में, तो
बिल्कुल। वही पवन की गलती नहीं थी, वो रेड बहुत अच्छी थी, वो टच करके गए और काफी आगे थे पवन।
हाँ मतलब पवन को टच कर कर गया था, पवन लेफ्ट कॉर्नर के सेकंड खेल रहे थे, हेल्पर खेल रहे थे।
बिल्कुल।
तो ये देखो, ये जो तीन मिनट का गेम था उससे कहीं ना कहीं सीख लेके इंडिया वार्म अप होके और फिर ताइवान के खिलाफ लड़ रहा है।
लड़ रहा है। चलिए ठीक है, चौदह दो से भारतीय टीम आगे, बारह मिनट का समय शेष है फर्स्ट हाफ खत्म होने में, तो कहीं ना कहीं भारतीय टीम एक बार फिर से बड़े स्कोर लाइनअप की तरफ बढ़ रही है और टीम इंडिया के कप्तान pawan Sherawat इस वक्त मौजूद है मैट पर, रेडिंग कर रहे हैं। चार का डिफेंस, क्या चार के डिफेंस को भेद पाएंगे? नहीं, आराम से कैजुअली नहीं खेल रहे हैं, टाइम ले रहे हैं अपना, और यही एक कैप्टन की निशानी होती है। आठ सेकंड का समय शेष इस रेड में और एम्प्टी रेड, इंडिया की पहली एम्प्टी रेड होती हुई। इसी बीच चौदह दो से भारतीय टीम आगे चल रही है।
एम्प्टी रेड भी जरूरी है क्योंकि थोड़ा समय मिल जाएगा, डिफेंस को भी समय मिलेगा।
समय मिल जाएगा,
आप आप जितना मैच को ठहराव ठहराव दोगे मैच उतना ही अच्छा जाएगा।
जाएगा, बिल्कुल।
यही चीज होती है सीखने के लिए, इसलिए इंडिया आगे है kabaddi में आज तक, कि वो ठहराव है टीम में, वो हड़बड़ाई हड़बड़ाहट में खेलते नहीं है।
बिल्कुल। आयुष मित्तल भाई बोल रहे हैं, मोहित भाई तो ऐसा लग रहा है कि यहीं kabaddi खेल देंगे सारा, मतलब। और नीचे कह रहे हैं khelnow को थैंक्स मोहित भाई को बुलाने के लिए। अरे थैंक यू सो मच, आप लोग इतना प्यार देते रहिए, मोहित भाई आपके साथ जुड़े रहेंगे सारे kabaddi मैचेस में। pkl ऑक्शन के बारे में पूछ रहे हैं, इससे पहले अर्जुन देसवाल, पहला पॉइंट क्या ये कलेक्ट कर सकते हैं? पहला पॉइंट इनके दरकार रहेगी। पहली रेड जब करने आए थे तो आउट हो गए थे,
तो टैकल हो गया था। सेम वही कहानी, सेम वही चीज, और इसी लेफ्ट कॉर्नर ने अर्जुन देसवाल को दो बार टैकल किया और दोनों बार डाई लगा के टैकल किया है।
दो बार टैकल।
ये सबसे बड़ी गलती है अर्जुन देसवाल की।
थोड़ा सा अगर मोहित भाई टेक्निक देखें,
ये टेक्निक भी, और ये आप देखो अर्जुन देसवाल कैसे दोनों सेम एक जैसा टैकल करा रहे हैं दोनों बार। तो ये सबसे बड़ी कमी हमें नहीं, आने वाले फाइनल सेमीफाइनल जो टीम देख रही है, जिनके साथ होना है, वो चीज कमी देख रही है।
बिल्कुल। जी बिल्कुल।
काफी अच्छा टैकल किया प्रवेश बैलवाल।
और do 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 और डाई रेड थी, यहाँ पर चांस तो लेना ही था। ग्यारह नंबर के खिलाड़ी आउट कर दिए गए हैं, एक बोनस दिया गया है, लेकिन इस बीच अटेम्प्ट किसका था? पहला अटेम्प्ट मेरे ख्याल से pawan Sherawat.
नितेश का था, नितेश का था पहला अटेम्प्ट और टीम फिर सारी एकजुट हो गई थी। काफी अच्छा डिफेंस है।
चलिए,
देखो भाई कि मैं यही बोल रहा हूँ कि डिफेंस जितना अच्छा होगा ना, चाहे अर्जुन देसवाल के टैकल हुए कोई नहीं, लेकिन जितना अच्छा डिफेंस होगा उतनी अच्छी ताकत हमारी बढ़ेगी।
और इस बीच सेम लेफ्ट कॉर्नर पर नवीन ने अलग टेक्निक से पॉइंट कलेक्ट कर लिया है। कहीं ना कहीं हम देख रहे थे कि जो अर्जुन देसवाल है वो अपना पैर का मूवमेंट कर रहे हैं और हल्का मूवमेंट है, वेयर एज नवीन हैंड टच के लिए जा रहे हैं तो उनको ज्यादा चांस मिल रहा है।
मतलब अर्जुन देसवाल को जैसे हम जानते हैं, जैसे लीग में खेलते हैं तो एक स्पीड बरकरार करते हैं।
ओ, और यहां से एक
और ये नितेश ने टैकल किया, काफी अच्छी अच्छा टेन चैन टैकल था और सपोर्ट भी काफी अच्छा दिया उनके हेल्पर ने।
चैन टेकल थे, लेकिन 12 नंबर के खिलाड़ी बहुत लकी अनलकी रहे कि टच नहीं कर पाए, अदरवाइज काफी क्लोज कॉल थी है।
क्लोज थे बिल्कुल।
जैसे कई कई कल भी हमने तीन चार बार ऐसे मूवमेंट देखे थे कि लाइन टच जैसे आप बोल रहे थे, टैकल के लिए जा रहे थे।
एडवांस टैकल के लिए जा रहे हैं और ये एडवांस टैकल नहीं होने चाहिए आई थिंक, क्योंकि आप एडवांस एक एक इंजरी से भी बचा जा सकता है एडवांस टैकल, क्योंकि आपके पास दो मेजर मैच है, मैं बार बार वही बोलता रहा हूँ, सेमीफाइनल फाइनल, और आप एडवांस टैकल ना करके इनको जाने दो आराम से, ये आराम से भी गिरफ्त में आ जाएंगे।
बिल्कुल, हाँ जी। और एक वार्निंग दी गई है इस बीच pawan Sherawat को, मेरे ख्याल से ज्यादा एक्टिविटी दिखा रहे हैं मैट पर जब नहीं बोलना चाहिए, इस बात के लिए हिदायत दी गई है। लेकिन दो का डिफेंस पवन मैट पर, और कहीं ना कहीं इरादा होगा यहां से एक पॉइंट लेकर जाने का और एक ऑल आउट और देने का। पहला ऑल आउट ऑलरेडी दे चुके हैं और ये पॉइंट क्या नहीं मिला, नहीं मिला,
स्किल्स काफी अच्छी थी और
और ये अब मिल जाएगा पवन को। दिन का उनका छठा पॉइंट मिलता हुआ। ये हमने लगातार मोहित भाई देखा है, स्टार्टिंग के फर्स्ट हाफ में पवन जम के रेड करते हैं और ट्राई करते हैं ज्यादा से ज्यादा पॉइंट ला सके, मल्टी पॉइंट रेड कर सके।
यही चीज हमें लीड दिलाती है, क्योंकि पहला वही बोलता हूं, अगर स्टार्टिंग अच्छी होगी तो अंत अपने आप भला हो जाएगा, फिर अंत को भी भला रखना पड़ेगा आपको।
बिल्कुल भला हो जाएगा। और एक और डिफेंस, डिफेंस में पॉइंट लाते हुए भारतीय टीम के खिलाड़ी सुरजीत।
आज कोई गलती नहीं की है शायद डिफेंस में, काफी अच्छा डिफेंस है भारतीय टीम का, kabaddi टीम का, और मेरे को बहुत ही अच्छा फील हो रहा है। ये प्रवेश बैसवाल ने टैकल किया था और प्रवेश बैसवाल ने काफी अच्छा टैकल किया था और सुनील के साथ इनकी जोड़ी और भी कमाल की है।
परवेज भैंसवाल का टैकल है,
टाइम आउट लिया गया है, पता नहीं भारतीय टीम ने लिया या ताइपे ने लिया है, तो ताइवान का, तो ये नहीं पता किसने टाइम आउट लिया है, लेकिन सब पानी पी रहे हैं, रिलैक्स कर रहे हैं।
कमाल की है। Chinese Taipei का, ताइवान का टाइम आउट है।
तो अपनी भारतीय टीम काफी आगे है, इक्कीस चार का स्कोर है, इक्कीस इंडिया के है, चार
मेरे ख्याल से इतना प्रेशर इंडियन टीम पे है नहीं। स्टार्टिंग की जो दो दो की स्कोर लाइन थी उसको काफी पीछे छोड़ दिया। अब 21-4 हो गया है, दो पॉइंट लिए हैं पिछले, अगर आप बात करें 10 मिनट में दो पॉइंट लिए Chinese Taipei ने जो कि आए डिफेंस से, और 21 पॉइंट करीबन 19 पॉइंट लिए भारतीय टीम ने 10 मिनट में।
जी।
तो खासा अच्छा जो मार्जिन की बात कर रहे थे,
मैं ये चारों चारों पॉइंट गिन, गिनवा सकता हूँ। दो तो टैकल के पॉइंट, एक एक रेड में पॉइंट लेके आया और एक टैकल हुआ लेकिन बोनस करके गया।
दो टैकल के पॉइंट, हाँ
ये चार पॉइंट है टीम के।
बोनस करके गए, बिल्कुल।
लेकिन 21 जो पॉइंट है हमारे जो इंडिया के ये चल रहे हैं, मैच चल रहा है जो kabaddi का, और अर्जुन देसवाल फिर मैट पे आते हुए।
तो चलिए, क्या ये पहला पॉइंट अब कलेक्ट कर पाएंगे यानी तीसरी रेड है, दो बार आउट हो चुके हैं
अब <laughs> मेरे को भी जी, लेकिन अर्जुन देसवाल को थोड़ा सा अपनी स्किल्स दिखानी होगी और ये ले गए।
और ये ले गए, यहां से ले गए। और मेरे ख्याल से उनका स्किल तो था ही, लेकिन ये 10 नंबर के Chinese Taipei ताइवान के खिलाड़ी की डिफेंसिव एरर है, डिफेंसिव गलती हो गई यहां से। अर्जुन देसवाल दिन का पहला पॉइंट तीसरी रेड में लेके आते हुए यहां पर
लेकिन अर्जुन देसवाल को थोड़ा संभल के खेलना होगा कि टैकल हो जाते हैं कोई दिक्कत नहीं, लेकिन अर्जुन देसवाल को ऐसी ऐसी गलतियां ना करनी होगी क्योंकि आपके सेम ही दो टैकल हो चुके हैं।
दिक्कत नहीं है, हो चुकी है बिल्कुल। और यही वजह थी कि अब वो सेंटर से खेलने लगे, उन्होंने कॉर्नर्स को छोड़ के कवर पर फोकस किया कि कॉर्नर में ज्यादा डीप जा रहे हैं।
यही चीज होती है हर इस चीज का ही सिस्टम होता है कि आप और ये पॉइंट लेके गए और अर्जुन देसवाल को ही चार नंबर के जो रेडर है ताइपान के, ताइवान के,
विशाल बार ताइवान के, ताइवान के, और ये इतनी अंदर से रेड पॉइंट लाए कैसे, मैं उसमें दिलचस्पी जरूर।
और स्लिप स्लिप मतलब स्लिप लगाई है, मतलब टो टच किया है, और चार नंबर के खिलाड़ी कदकाठी में भी इतने बड़े नहीं है, लेकिन इनको संभल के खेलना पड़ेगा।
अच्छा
naveen express जो बोनस के तो बादशाह है ही और पॉइंट के भी है, बोनस उनको ऑलरेडी मिल चुकी है, वो पॉइंट के लिए जूझ रहे हैं और किक लगाने की कोशिश की थी लेफ्ट कॉर्नर पे, बार बार सफल कर रहे हैं, तोड़ने की कोशिश कर रहे हैं और बोनस पॉइंट मिल गया है naveen express को।
मिल गया है यहां पर बोनस। और अभी तक अगर स्कोर लाइन की बात की जाए, 12 नंबर के ताइवान के खिलाड़ी रेड पर मौजूद है, पिछले पॉइंट लेके गए थे अर्जुन देसवाल को, अर्जुन देसवाल को 4 नंबर के खिलाड़ी ने बाहर किया था टो टच।
चार नंबर लेके गया जी, टो टच किया था,
लेकिन अब एक बार फिर से देखना होगा यहां पर दूसरी तरफ इंडिया का एक्शन चल रहा है रेसलिंग में, जहां पर भारतीय चुनौती अंतिम पंघाल दिखाई दे रही है मैट पर और पिन फॉल हो गया है, भारतीय टीम आउट हो गई है जापान के अगेंस्ट में। अंतिम पंघाल अपने इनिशियल राउंड्स में ही बाहर हो गई हैं, जो कि काफी बड़ा झटका है भारतीय टीम के लिए मोहित भाई, क्योंकि विनेश फोगाट जो कि एक लेजेंड है इस वक्त की, उनकी जगह पर भेजी गई थी ये सेम वेट कैटेगरी में।
जगह भेजी गई थी क्योंकि चोट लग गई थी।
और इस बीच एक पॉइंट pawan Sherawat लाते हुए टो टो के टच की बात कर रहे हैं, टो पे टच हुआ है और एक पॉइंट भारतीय टीम को मिल जाएगा पवन।
एक और पॉइंट लेकर आते हुए भारतीय टीम इस वक्त आ, काफ़ी शानदार तरीके से रेड कर रही है और एक पॉइंट यहाँ पर अवार्ड कर दिया गया। ऑफिशियली 25-6 का स्कोर लाइन चल रहा है और
काफ़ी अच्छी खेल रहे हैं pawan Sherawat और pawan Sherawat को और छः सात मिनट या मैं बोलूँगा दस मिनट हाफ़ टाइम के बाद टोटल दस मिनट अगर वो पंद्रह मिनट भी रिलैक्स रहेंगे लास्ट की तो इतना बड़ा वो नहीं रहेंगे, लेकिन उनको टीम के अंदर खड़ा रहना है, बेशक एमपीटी रेड लगा के आ जाए उसमें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन टीम के अंदर खड़ा रहना, बना रहना जरूरी है।
10 मिनट। बिल्कुल। खड़ा रहना ज़रूरी है मोहित भाई।
और ये स्कोर आज का जो स्कोर है फर्स्ट हाफ का काफ़ी अच्छा जा रहा है, जैसे हमने सोचा था दो दो करके, लेकिन हो जाता है कभी कभी मैच में होता है कि स्टार्टिंग में आप वार्म अप होके आए हो तो कहीं ना कहीं एक हिचकिचाहट रहती है कि गलती ना हो जाए, गलती ना हो जाए।
बिल्कुल।
अर्जुन देसवाल फिर सेम रेड पे और लेके अब की बार इन्होंने मूवमेंट चेंज किया दोनों, अगर दो लास्ट की दो दो रेड रेड देखे अर्जुन देसवाल की तो उन्होंने अपने मूवमेंट चेंज किए हैं, क्योंकि पहले हाँ पह, पहले वो खड़े होके स्टैंड स्टैंडिंग पोजीशन पे वहीं खड़े होके लेफ्ट कॉर्नर के पास रेड करते थे, लेकिन दो पिछली दो रेड पे उन्होंने कॉर्नर छोड़ दिया और वो आगे रनिंग टच करने की कोशिश कर रहे हैं, इसलिए उनको पॉइंट मिल रहे हैं।
और एक पॉइंट लेकर गए और बिल्कुल। और ले, लेफ़्ट की तरफ़ अब ध्यान नहीं दे रहे, बाकी मैट कवर कर रहे हैं पूरी। स्टैंडिंग पोजीशन पे।
और यही चीज है, काफी अच्छी 11 नंबर की काफी अच्छी किक थी जो बीच में उन्होंने करने की कोशिश की। ये टीमें सीख रही है।
सीख रहे बिल्कुल। 26-6 चल रहा है इस वक्त स्कोर लाइन मोहित भाई और चार का डिफेंस naveen express. नवीन के लिए बोनस अवेलेबल नहीं है, लेकिन एक पॉइंट लाने में खासा माहिर है इंडियन टीम के लिए और दबंग दिल्ली के लिए तो है ही। और एक पॉइंट यहाँ पर इजी पॉइंट यहाँ पर भारतीय टीम को मिलता हुआ नवीन।
जी बिल्कुल, और नवीन काफी अच्छे हैं।
दिन का छठा पॉइंट है इनका मोहित भाई।
छठा पॉइंट है नवीन और अपने pawan Sherawat दोनों ही कमाल के राइडर हैं। हमारे पास टीम इंडिया में राइडर की कमी नहीं है, आकाश हो गए, असलम इनामदार हो गए, तो हमारे पास राइडरों की कमी नहीं है।
बिल्कुल। कमी नहीं है।
हमारा डिफेंस जो आज खेल रहा ऐसा ही डिफेंस कल और परसों भी हमें चाहिए। वो ठहराव डिफेंस का टीम इंडिया को चाहिए। और ये बारह नंबर के खिलाड़ी नितेश का एडवांस टैकल और दो पॉइंट आई थिंक जाते हुए
और ये दो पॉइंट दो एक बार फिर से कल वाली गलती दोहरा रहे हैं नितेश और आज के दिन के तीन पॉइंट आए नितेश के पक्ष से, लेकिन एडवांस टैकल के लिए नहीं जाने चाहिए तो मेरे ख्याल से इनिशिएट जो किया था वो नवीन ने किया था।
नवीन ने किया था।
नवीन की गलती ज़्यादा, लेकिन उनका साथ देने के चक्कर में नितेश भी बाहर हो गए।
दो पॉइंट जाना, ये यही सबसे बड़ी दिक्कत है, आप ठहराव करते हैं। अगर नवीन वहां से पॉइंट लेके आ रहे तो आपको क्यों जरूरत है आपको डिफेंस में घुसने की।
घुसने की।
नितेश और विशाल रहे, सुरजीत रहे, परवेश रहे, वो अपने आप देखेंगे। आप अपने स्पोर्ट पे ध्यान दो। जब आप नितेश टैकल करने की कोशिश करें या नितेश चैन टैकल करे, थाई होल्ड करे, जब आप स्पोर्ट देने की कोशिश करो, आप खुद ना खुद ब खुद नहीं।
बिल्कुल।
अर्जुन देसवाल एक बार फिर रेड पे, और पाँच का डिफेंस है। अब देखते हैं अर्जुन देसवाल क्या करते हैं और ये
एम्प्टी रेड करेंगे, लेकिन जो पिछले हमने रेड में देखा, दो पॉइंट कलेक्ट करके गए Chinese Taipei जहाँ तीसरा ऑल आउट भारतीय टीम दे सकती थी, तीन प्लेयर थे वहाँ पर, दो प्लेयर रिवाइव करके ले आए। तो गलतियाँ यहाँ पर भारतीय टीम से हो रही है, बोनस अवेलेबल नहीं है, पाँच का डिफेंस, नंबर चार के खिलाड़ी ऑलरेडी बड़ा शिकार कर चुके हैं pawan Sherawat के रूप में। लेकिन देखना होगा क्या भारतीय टीम थोड़ा सा संयम यहाँ पे बरतेगी और एक पॉइंट यहाँ से कलेक्ट नहीं, एम्प्टी रेड और भारतीय टीम 27-8 की स्कोर लाइन से आगे बढ़ाएगी गेम और अभी ढाई मिनट बचे हुए हैं फर्स्ट हाफ को की समाप्ति के लिए और इंडियन टीम काफी आगे निकल चुका है Chinese Taipei से, लेकिन यहाँ से हमें सेटिस्फाई तो बिल्कुल नहीं होना है। यहाँ से हमको कम, कम से कम नहीं तो वही भाई पचपन साठ जैसा कल का स्कोर लाइन था वैसे पचास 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 पॉइंट के आसपास तो पहुँचना ही है।
बिल्कुल और ऐसे ही करना चाहिए। और pawan Sherawat रेड पे है भारत और डाइव लगाई और पवन का टैकल कर दिया इस कॉर्नर ने दो अर्जुन देसवाल के।
सात नंबर के ताइवान खिलाड़ी ने अभी तक मोहित भाई
अब आप ये देखो कि जब भी हमारे रेडर स्टैंडिंग पोजीशन में लेफ्ट कॉर्नर पे जाते खड़े होते हैं, उसी टाइम ये कॉर्नर टैकल करते हैं और सेम तीन टैकल कर चुके हैं ये दो अर्जुन देसवाल के और pawan Sherawat के।
बिल्कुल, और बॉक लाइन पे था मोहित भाई, ये बॉक लाइन पे था।
ये कम ये कमियाँ हैं हमारी, मतलब ये कमियाँ जो हम कमी की बात कर रहे थे जब तक मैच स्टार्ट नहीं हुआ था, तो अपने आप को एक्टिव रखना पड़ेगा, चाहे उसमें pawan Sherawat हुआ, चाहे मतलब हर एक मेंबर, चाहे वो सब्स्टिट्यूट प्लेयर हुए, हर एक मेंबर को आपको एक्टिवेट रहना पड़ेगा।
बिल्कुल बिल्कुल
यही सारी चीजें हमें सिखाती है, क्योंकि हमें दूसरी टीमों का अपना भाव नहीं देना कि हमारी कमजोरी नहीं देनी।
नहीं देना, बिल्कुल
तब भी अर्जुन देसवाल खड़े हुए थे लेफ्ट कॉर्नर पे, उनको भी सेम डाई लगी थी और pawan Sherawat भी जैसे ही खड़ी हुए, खड़े हुए स्टैंडिंग पोजीशन में, उनको भी सेम डाइव से टैकल हुआ। अर्जुन देसवाल एक बार फिर ताइपे की और छह की छह है और बोनस की ट्राई की है।
रेड पर मौजूद।
I think मेरे हिसाब से बोनस हो चुका है अर्जुन देसवाल का।
और इस बार भी सेम तरह से ही स्टिल पोजीशन में आ गए थे, स्टैंडिंग पोजीशन में सात नंबर के खिलाड़ी घात लगा के बैठे हुए कि आओ भाई अंदर आओ, हम रेडी हैं तुम्हारा पहले। और एक बात और खासा शानदार देखने को मिली, जबरदस्त देखने को मिली है कि Chinese Taipei के डिफेंस ने साथ दिया है सात नंबर के खिलाड़ी का, उन्होंने पैर पकड़े, बाकी टीम ने कवर किया।
जी बिल्कुल, और pawan Sherawat का जो ये टैकल था ये काफी एडवांस टैकल था बिल्कुल, और एक टीम जुट होके और ये चार के डिफेंस में सुरजीत अच्छा ब्लॉक करते और ये सुपर रेड,
एडवांस बॉक लाइन पे था एकदम। और ये तीन, तीन पॉइंट सुपर रेड कर दिए, सुपर रेड। क्या भारतीय टीम यहाँ से ऑल आउट फेस कर सकती है, देखना पड़ेगा।
यही चीज है हमारे डिफेंस।
काफी बड़ी रेड है ये,
आप ये देखो कि हमारा जैसे ही एक pawan Sherawat का टैकल हुआ,
ऑल आउट हो गए हैं यहाँ पे। नहीं, एक, एक प्लेयर बचे।
नहीं सचिन आए हैं, अब विशाल भारद्वाज बचे हैं, तीन पॉइंट लेके चले गए। सुपर रेड की है ग्यारह नंबर की जर्सी ने ताइपे ने मैच की, बिल्कुल बिल्कुल।
मैच की पहली सुपर रेड है मोहित भाई, ये मैच की पहली सुपर रेड।
और यही चीज है, ये चीज हमें दर्शाती है कि एक बार आपके कैप्टन आउट हुए या नवीन ने एक गलती की डिफेंस में, तो आप टीम इंडिया को बड़ा झटका लगा है। मतलब एक ये ऑल आउट है, बड़ा झटका इतना नहीं बोलना चाहूंगा, लेकिन कमियां जो पेश होती है, जैसे कल थाईलैंड के मैच में भी थी, आपने बताई थी, और आज सेम वही गलतियां यहां पर चल रही है
बिल्कुल। और क्या सचिन तंवर भारतीय टीम को ऑल आउट से बचा पाएंगे या नहीं? सबसे इंपॉर्टेंट बात यहां पर यह होने वाली है कि सचिन तंवर पॉइंट ला पाएंगे या नहीं टच से। यहां पे बोनस अवेलेबल है लेकिन बोनस से काम नहीं चलने वाला है, बोनस से टीम नहीं बचेगी, तो यहां पर टच पॉइंट लाना ही लाना है कम से कम।
जी।
और टाइम लेते हुए फर्स्ट half
और ये half time first half हो गया। अब ये देखना होगा पहला टॉस किसने जीता था,
पहला टॉस जीता था भारतीय टीम ने मेरे ख्याल से जीता था, और पहल, पहली रेड करने आए थे pawan Sherawat,
और उन्होंने तो अब ये तो ऑलमोस्ट फिर अब रेड आएगी इनकी,
इनकी आएगी और टीम इंडिया ऑल आउट हो रही है यहाँ पे। तो भाई टीम इंडिया को पहला ऑल आउट फेस करना पड़ेगा। pawan Sherawat पहली रेड लेकर आए थे, तो ताइवान की टीम पहली रेड लेकर आएगी दूसरे हाफ में, तो कहीं ना कहीं टीम इंडिया बैकफुट पर नजर आ रही है, हालांकि डिफरेंस बहुत ज्यादा है।
लेकिन पिछले हम पांच मिनट की बात करें तो मैंने ढाई मिनट का समय देखा था, ढाई मिनट में जहां ताइपे चार पॉइंट पे थी, अब बारह पॉइंट हो गए हैं, मतलब कि आठ पॉइंट उन्होंने कमा लिए हैं दो ढाई मिनट में।
बिल्कुल।
तो ये kabaddi का गेम है, देखो कैसे चलता है कि नवीन के एक, नवीन को कोई जरूरत नहीं थी टैकल करने की, और ये अर्जुन देसवाल की ये टैकल देखो आप, हम हमें रिप्लाई रिप्ले दिखा रहे हैं हमें, और सेम गलती दो बार अर्जुन देसवाल ने की, एक बार पवन ने की, उन्हीं पे ताइपे टीम, ताइवान की टीम।
और, और ताइवान की टीम वहीं पे हावी हो गई। जो आप लास्ट फाइव मिनट्स की बात कर रहे हैं उसमें इतना सारी चीजें देखने को मिली।
लास्ट ढाई मिनट की, ढाई मिनट में मैंने ढाई मिनट नोट की कि ढाई मिनट में क्या हो गया,
ढाई मिनट, ढाई मिनट में तो मैं टोटल पांच मिनट अगर काउंट कर लूं तो वहां पर नवीन ने गलती करी, जिसके बाद नितेश को उनका साथ देना पड़ा। दो पॉइंट भारतीय टीम ने डिफेंस में वहां पे गवाए, डिफेंस काफी सॉलिड नजर आ रहा था, डिफेंस में पॉइंट गवाए, वहां से शुरुआत हो गई थी। फिर अर्जुन देसवाल लगातार दो बार आउट हुए, उनका साथ दे दिया pawan Sherawat ने, सेम तरीके से आउट हुए। सात नंबर के खिलाड़ी की तारीफ की तारीफ करनी पड़ेगी सात नंबर के खिलाड़ी की ताइवान के, लेकिन ओवरऑल भारतीय टीम ने आखिर चंद लम्हों में गंवाए हैं तीन पॉइंट। सुपर रेड करके गए थे चैंग जो टीम के खिलाड़ी है ताइवान के, लेकिन ओवरऑल भारतीय टीम अब यहां से पहला अपना मतलब इस टूर्नामेंट का पहला ऑल आउट फेस करने की दहलीज पर खड़ी हुई है मोहित भाई।
आ, क्योंकि हा, हाफ टाइम हो गया तो अब देखने पड़ेगा किसकी रेड पहले आती है, सचिन की आती है या ताइवान टीम की आती है।
ताइवान की आती है, बिल्कुल
लेकिन काफी अच्छा मैच था। स्टार्टिंग में जो दो दो का स्कोर था, उसके बाद जो पंद्रह मिनट गई, जैसे भाई ने बोला, स्टार्टिंग की दो से तीन मिनट टाइट थी, फिर बीच में जो बारह मिनट थी वो काफी अच्छी रही इंडिया टीम के लिए, और सबने डिफेंस में भी काफ़ी अच्छा किया, राइडिंग डिपार्टमेंट में अच्छा किया।
बिल्कुल।
चलो कोई नहीं, अर्जुन देसवाल की टैकल हो गए, दो हो गए, लेकिन उन्होंने वो गलती सुधारी और आगे अपने मूवमेंट चेंज किए।
बिल्कुल।
उसी तरह पवन ने काफ़ी अच्छा किया, नवीन ने भी काफ़ी अच्छा किया, लेकिन पवन ने फिर अर्जुन देसवाल जैसी गलती की और उनका बिल्कुल एडवांस टैकल हो गया। एक आधे टैकल तो होते रहते हैं भाई, कोई इतना इतनी बड़ी बात नहीं है, टीम है अगली भी, अब अगली भी खेलने आई है, टैकल करने आई है, लेकिन सीख चाहिए हमें, है ना, कि ये नहीं करना चाहिए।
यहाँ पर सीख चाहिए,
जैसे नवीन को टैकल के लिए नहीं जाना था, आपके पास डिफेंड डिफेंडर है खड़े, तो वो अपने आप पहल करेगा, आप सपोर्ट करो उनका, इससे ज़्यादा कुछ नहीं है।
डिफेंडर है। मेरे ख्याल से अर्जुन देसवाल ने मोहित भाई जो दूसरी दफा सेम तरीके से आउट हुए हैं ना, उसके बाद चेंजेस लाए, उसके बाद उन्होंने लेफ्ट कॉर्नर पर अटेम्प्ट करना बंद कर दिया, वो रन के लिए जा रहे थे, वो मैट कवर कर रहे थे, तो कहीं ना कहीं उन्होंने सीख ली है। लेकिन pawan Sherawat जो कि मैट कवर कर रहे थे पहले, वो लेफ्ट पर जाके खड़े हो गए, वहां पर कहीं ना कहीं गलती हुई और एक गलती भारतीय टीम से एडवांस टैकल के लिए जा रहे हैं। लगातार तीन मैच में तीनों बार हमें ये गलतियां देखने मिली कि एडवांस टैकल के लिए क्यों जा रहे हो। हाँ माना आपका जो डिफेंस है वो दुनिया का सबसे बेस्ट है, लेकिन सामने वाली टीम कम नहीं है, सामने वाली टीम जीतने आई है,
यही यही बात मैं आपसे बता रहा था कि पवन, देखो मैंने आपको बोला था पवन के टैकल से पहले कि पवन को और पंद्रह मिनट एक्टिव रहना पड़ेगा, उसके बाद लास्ट की जो पंद्रह मिनट है वो चाहे एमपीटी ऐड करते कोई दिक्कत नहीं है, उसमें कोई दिक्कत नहीं होती, क्योंकि आप आपके पास अक्षय है, असलम इनामदार है, तो इनको आप उतार सकते हो, चेंज कर सकते हो, लेकिन पवन वहां पर लूज नहीं होने चाहिए थे।
रहना पड़ेगा, दिक्कत नहीं है, खामी नहीं, बिल्कुल। हाँ जी।
पर कोई बात नहीं, इतना बड़ा बड़ा मुकाबला बड़ा है, लेकिन टीम इंडिया है, आप दुआएं करो, हम तो हैं ही, हम तो बैठे हैं देख रहे हैं, और आप हमें देख रहे हो, तो आपको सारी अपडेट देंगे kabaddi की।
और लेकिन उससे पहले बता दें कि सेकेंड हाफ शुरू होने वाला है और इंडिया की जो पीवी सिंधु है उनको हार का सामना करना पड़ा है चाइनीज खिलाड़ी के अगेंस्ट, और इसी के साथ सिंगल्स में इंडिविजुअल राउंड में पीवी सिंधु का सफर खत्म होता हुआ क्वार्टर फाइनल में। अब एच एस प्रणॉय अपनी दावेदारी पेश करेंगे और दूसरे खिलाड़ी है लक्ष्य सेन जो कि टीम इंडिया को आगे ले जाने के लिए रेडी है बैडमिंटन में, और बैडमिंटन से हम कहीं ना कहीं मेडल एक्सपेक्ट कर रहे हैं। दूसरी तरफ बड़ी खबर आती हुई kabaddi match से पहले कि हमारी महिला टीम ने आर्चरी में फाइनल में जगह बना ली है इंडोनेशिया को शिकस्त देकर, जहां पर उनका सामना ताइपे और कोरिया की टीम में से जो भी जीतने वाला है उसकी टीम से होने वाला है। तो कहीं ना कहीं भारतीय टीम फाइनल में एक और गोल्ड मेडल के इरादे से उतरेगी।
ले
दूसरी तरफ अगर हम देख रहे हैं तो रेड के लिए जाएंगे सचिन तंवर ही जाएंगे, सचिन तंवर जाएंगे, लेकिन ये कैसे हो सकता है मोहित भाई कि फर्स्ट रेड
अगर टॉस हमने जीता तो हमने ग्राउंड लिया होगा, इतना तो मैं जानता हूं कि हमने कोर्ट चूज किया होगा।
ग्राउंड लिया होगा? नहीं, लेकिन पहली रेड जो दिखा रहे थे विजुअल में,
पहली रेड फिर नहीं, पहली रेड फिर इनकी आई थी, तो अब हमारी रेड आएगी पहली, भारतीय टीम की आएगी, तो इसलिए
मेरे ख्याल से जहां से ब्रॉडकास्टर्स ने दिखाना शुरू करा वहां से हमें यही लगा कि पवन कर रहे हैं पहले।
वहां से हाँ बिल्कुल। और ये सचिन को बोनस दे दिया आराम से, क्योंकि इंडिया टीम में खाली एक ही बंदा, और ये सचिन का टैकल कर दिया।
चलिए, और
राइट कॉर्नर ने थाई होल्ड किया, लेकिन टीम इंडिया को बोनस मिला और पहली बार आई थिंक पहली बार ऑल आउट हुए हैं asian games में।
और एक पहली बार ऑल आउट हुए हैं हम पूरे asian games में, और मेरे क्या नहीं, हम पहली बार मोहित भाई ऑल आउट हुए हैं एक साल में। इस साल में इंडिया ने जितने मुकाबले खेले ऑल आउट नहीं हुए अभी तक। तो पहला ऑल आउट हमको 2023 का मिलता हुआ टीम इंडिया को, और कहीं ना कहीं कुछ चेंजेस तो है मेरे ख्याल से पहले आउट हो गए थे और इस वजह से टीम इंडिया को रिटेन कर दिया गया है, सचिन तंवर को रिटेन किया गया है वापस से, और पॉइंट भारतीय टीम को मिलेगा। देखना होगा क्या टैकल में मौजूद थे वो। अगर टैकल में मौजूद है तो टीम इंडिया को एक दो पॉइंट मिलेंगे।
अगर वो पहले पहले आउट हो गए तो सेफ हो जाए, हाँ बोनस प्लस एक मिलेगा।
बिल्कुल, मेरे ख्याल से बोनस प्लस वन तो दो पॉइंट भारतीय टीम को मिलते हुए, लेकिन फायदा नहीं होने वाला है क्योंकि ऑल आउट के कगार पर खड़ी है भारतीय टीम।
बिल्कुल बिल्कुल।
चेंज करके विशाल भारद्वाज आएंगे या नहीं ये भी देखना है दिलचस्प होगा। और हाँ, एक तब्दीली तो है, एंड लाइन क्रॉस कर गए Chinese Taipei के, तो भाई एक्शन भरपूर है, चाहे आप मैट पे देख ले, मैट के बाहर देख ले, क्रीज पार कर दी Chinese Taipei के और कहीं ना कहीं कुशन मिल गया भारतीय टीम को। सचिन तंवर बच गए, लेकिन एक जबरदस्त टैकल हो गए थे सचिन तंवर भी, गलती हो गई यहां से।
और ये एक एक हो गया, सेम वही है, ईच वन पॉइंट हुआ है इंडिया को भी, और लेकिन ये ऑल आउट के करीब फिर भी पहुंची गई क्योंकि अब रेडर जाएंगे
ईच वन पॉइंट। और मेरे ख्याल से अगर ईच वन पॉइंट हुआ है तो सचिन तंवर को बाहर जाना पड़ेगा और नितेश आएंगे अंदर,
बाहर जाना, और वो चले गए, नितेश आएंगे और अब ए, शायद ऑल आउट हो जाए, लेकिन नितेश जद्दोजहद कर सकते हैं I think.
कर सकते हैं
अगर ये अकेले में टैकल कर दे तो ये भी एक स्ट्रॉन्ग पॉइंट दर्शाएगा टीम इंडिया का कि
बिल्कुल। और हमने लास्ट asian kabaddi championship में मोहित भाई यहीं पे हम बैठे हुए थे और ईरान के शादलू थे और हमारा आखिरी प्लेयर बचा हुआ था, उन्होंने अपनी आ, मतलब सांस तोड़ दी थी और वहां पर kabaddi kabaddi
वहां वहां अगर वो ले जाता शादलू और ये टीम इंडिया ऑल आउट होती हुई दोबारा इन किया है, कोई नहीं, चलता रहता है, kabaddi का गेम है, अपनी टीम और स्ट्रोंग, अब जो टीम उतर के आएगी ना ऑल आउट के बाद और स्ट्रोंग होके आएगी।
बिल्कुल। तो चलिए यहां पर विजुअल्स दिखाए जा रहे हैं, सब्स्टिट्यूट कर दिया गया है।
और अर्जुन देसवाल को सब्स्टिट्यूट कर दिया गया है, उनकी जगह शायद अक्षय गए हैं,
नहीं, विशाल भारद्वाज को अंदर लाए हैं और अब सचिन तंवर मैट पे दिखाई देंगे लगातार।
सचिन तंवर, बिल्कुल
सचिन तंवर अर्जुन की जगह आए हैं, लाइक टू लाइक रेडिंग में सब्स्टिट्यूशन।
जी। और सचिन ने फिर एक पॉइंट ले लिया, जो गलती की थी शायद उनकी पहली राइड थी, वो वार्म अप नहीं थे।
बिल्कुल।
आई थिंक मेरे को ये लग रहा है कि वार्म अप नहीं थे, अब वार्म अप होके आए हैं, लेकिन अब टीम इंडिया का रवैया कुछ अलग ही होगा शायद। अब डिफेंस भी और ऑफेंस भी, मतलब राइडिंग डिपार्टमेंट भी और डिफेंस भी, दोनों चीजें अच्छी होगी
और अब देख रहे हैं एकदम च... एकदम चढ़ के भी खेल रहे हैं मोहित भाई, अब एकदम चढ़ के डिफेंस एकदम तैनात है। अब पॉइंट यहां से लूज नहीं करना चाहेंगे, लेकिन लूज करने की कोशिश में पॉइंट गवा ना दे भारतीय टीम।
जी।
सचिन तंवर दूसरी रेड आते हुए और सचिन तंवर कहीं ना कहीं
तीसरी रेड आते हुए पहली में टैकल हो गए थे, एक बोनस किया था वो लास्ट थे, और फिर टच किया है, ये होती है क्लेम कर रहे हैं और पॉइंट दे दिया।
हाँ ओवरऑल
और यही चीज है, सचिन तंवर हुए, असलम इनामदार हुए, आकाश शिंदे हुए या pawan Sherawat या नवीन, ये सब आगे रीच करते हैं और वो उनका फायदा हमें उठाना चाहिए, हमें अपनी बॉडी एक्टिव रखनी चाहिए।
एक पॉइंट दे दिया गया है यहां पर। एक्टिव रखनी चाहिए। और यहाँ पर 11 नंबर के ताइवान के खिलाड़ी क्या भारतीय टीम को परेशान कर पाएंगे? और रेफरल लिया गया है कि क्या है? रेफरी मेरे ख्याल से जो रेफरी यहाँ पर,
और ये पॉइंट क्लेम किया था सचिन ने, लेकिन मना कर दिया कि किसको किसको लगा है, तो देखते हैं।
लेकिन रेफरी ने एक पॉइंट इंडिया को दे दिया था पहले और फिर यहाँ से चेंज करी किया गया है।
हाँ दे दे दिया था, फिर वो जी बिल्कुल बिल्कुल।
तो देखना होगा क्या भारतीय टीम एक पॉइंट और ले जा पाती है या नहीं। और रेफरल में देखा जा तो रहा है और देखना पड़ेगा भारतीय टीम के पक्ष में जाता है या निर्णय नहीं नहीं जा रहा है पक्ष में। और मेरे ख्याल से pkl में जितनी तकनीक यूज होती है मोहित भाई,
वो यहाँ नहीं है, एशियन गेम में धीरे धीरे वो चीजें आएगी कि आपको कैमरे सेट करने पड़ेंगे ज्यादा से ज्यादा।
और बिल्कुल मल्टीपल कैमरा एंगल होने चाहिए, क्योंकि kabaddi का खेल ऐसा है कि हल्के हल्के से मार्जिन पे टीम हार सकती है और जीत सकती है।
वो बिल्कुल जी।
तो वहां पर अगर आपके पास तकनीक की कमी होगी तो कहीं ना कहीं दिक्कतें हो सकती है ऑफिशियल्स की साइड से।
और ये पॉइंट शायद नहीं दिया गया,
नहीं दिया गया है, कट कर दिया गया है, लेकिन सचिन तंवर लेकर आ जाएंगे एक बार फिर से पॉइंट। और देखना होगा कि 11 नंबर के खिलाड़ी हैं मैट पर या नहीं है।
ग्यारह नंबर के खिलाड़ी शायद सबसे आक्रोश स्थिति में लग रहे हैं कि वो राइडिंग डिपार्टमेंट में भी अच्छा कर रहे हैं, लेकिन टीम इंडिया के पास अब भी सत्रह साढ़े सत्रह मिनट बची हुई है गेम की और इंडिया का स्कोर थर्टी वन है।
बिल्कुल
आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा यूट्यूब पे जो हमारी लाइव स्ट्रीम चल रही है, सिक्सटीन चल रहा है।
31-16 चल रहा है, बिल्कुल।
और ये एक पॉइंट लेते हुए चार नंबर, और चार नंबर भी जो ताइवान के खिलाड़ी है वो भी काफी अच्छे हैं, उन्होंने टो टच किया विशाल भारद्वाज को। अब मेरे को कहीं ना कहीं ये लग रहा है कि हमारा डिफेंस ज्यादा मतलब एक टूटना सा टूटने से लगा है, जल्दबाजी करने लगा है, वो चीज हमें रोकनी चाहिए। वो ठहराव, अगर kabaddi में जितना ठहराव होगा उतना ही हम आगे बढ़ेंगे। नवीन की किक और नवीन दोबारा मैट पे आते हुए नवीन ने फिर किक लगाई और ये हमारे जो टीम इंडिया के जो राइडिंग डिपार्टमेंट है वो काफी स्ट्रोंग है। तो मैंने जैसा आपको बोला था कि उन्होंने उनको कंटिन्यू चलाना चाहिए, रुकना नहीं चाहिए।
चलाना चाहिए बिल्कुल।
अब पवन रेस्ट ले सकते हैं, नवीन को या सचिन को, इनको चला सकते हैं। अब पवन बीच में एमपीटी राइड कर सकते हैं।
और मेरे मेरे ख्याल से अभी तक जैसा हमें गेम देखने को मिला है, पवन ने अपने आप को गेम टाइम अच्छा खासा दिया है मोहित भाई। तो एक और एम्प्टी रेड करेंगे पांच नंबर के खिलाड़ी। बत्तीस सत्रह का स्कोर लाइन चल रहा है और टीम इंडिया आगे तो है, लेकिन पिछले कुछ समय से हमने टीम इंडिया से एक जो एक गेम की उम्मीद थी वो नहीं देखी है, तो naveen express दस नंबर और एक पॉइंट यहाँ पर मिल जाएगा काफी इजीली। डिफेंसिव एरर अभी तक ज्यादा defensive error Chinese Taipei Taiwan की टीम से देखने मिले नहीं है, लेकिन पहला डिफेंसिव एरर यहाँ पे सेकंड हाफ का देखते हुए नवीन पॉइंट लेकर जा रहे हैं और काफी करीब है अपने सुपर टेन के, आठ पॉइंट लेकर जा चुके हैं, दो पॉइंट कलेक्ट कर लेते हैं।
और ये किक किक कर दी फिर विशाल भारद्वाज को। और ये बार बार जो ये पांच नंबर के जो खिलाड़ी है, I think चार नंबर के है, ये चार पांच नंबर के खिलाड़ी आए थे रेड पे और सेम वैसे ही किक की जैसे pawan Sherawat या नवीन करते हैं, तो काफी अच्छी स्किल सीख रही है कंट्री।
और मेरे ख्याल से मेरे ख्याल से दावेदारी पेश कर रहे हैं, pkl ऑक्शन होने वाले हैं, तो भाई हमको खरीदो और हमको इंडिया में आने का मौका दो भाई, सीखना है इनको, सीखेंगे हम भी।
<laughs> और हम भी सीख के, हाँ सीख के जाएंगे बिल्कुल।
चलिए सचिन तंवर पांचवी रेड इनकी और देखना होगा, और ये इजी पॉइंट और दूसरा डिफेंसिव एरर, कहीं ना कहीं जो अच्छा डिफेंस चल रहा था वो टूटता नजर आ रहा है अब Chinese Taipei ताइवान का
लेकिन भारत भारतीय टीम भी पॉइंट दे रही है, कंटिन्यू दो पॉइंट चले गए हैं डिफेंस से उनके। बार बार ताइवान के जो राइडर है वो पॉइंट लेके जा रहे हैं, एक बार किक लगा गए, एक बार टो टच कर गए, तो ये चीज भी देखने को नजर आ रही है भारतीय टीम की ओर से।
नजर आ रही है। चलिए विपुल बालियान भाई सुपर चैट करने के लिए धन्यवाद आपका, ऐसे ही हमें ढेर सारा प्यार देते रहिएगा। और 270 के अराउंड लोग हमें देख रहे हैं भाई, जिन जिन लोगों ने अभी तक हमें सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर लीजिएगा और स्ट्रीम को लाइक जरूर कीजिए अगर आपको हमारा कंटेंट अच्छा लग रहा है। बाकी अभी ढेर सारा एक्शन तो चल ही रहा है इंडियन टीम, और जितने लोग भी हमसे ये पूछ रहे हैं, सचिन तंवर रेड पर हैं, चार का डिफेंस, जितने लोग भी हमसे ये पूछ रहे हैं कि भाई दिखा क्यों नहीं रहे हो और स्ट्रीम देखिए, स्ट्रीम हम ऐसे तो नहीं दिखा सकते, जो ब्रॉडकास्टिंग राइट्स हैं वो सोनी के पास है, तो आपको सोनी पर ही एक्शन देखने को मिलेगा। सो
और एक और एक और पॉइंट लेके गए सचिन जी बिल्कुल, सचिन पूरे एक्शन के मूड में आए हैं।
सचिन तंवर,
हाफ टाइम के बाद चौदह मिनट बाकी बची हुई है गेम की। काफी अच्छा लग रहा है कि अब भारतीय टीम अपने आप को संभाल के आगे बढ़ रही है, लेकिन पहले मैच हो चुका है I think India का इनसे championship में रहा था।
हाँ asian kabaddi championship में वन साइडेड रहा था
लेकिन आप यहाँ से देखो कि ये टीम वहां से आके यहाँ सीख रही है, एनालाइज करके इनको जैसे डिफेंस है या रेडर है उनको टैकल करने की कोशिश कर रही है। और ये बहुत बड़ी बात है कि नई नई टीमें आके हमारे इतने बड़े प्लेयरों को टैकल कर रही है, तो ये बहुत बड़ी बात है।
ये मोहित भाई, ये मोहित भाई टिप्स लेकर आए हैं अपनी महिला टीम से। देखिए हमारी महिला टीम को टक्कर दी थी उनकी महिला टीम ने, टाई हो गया था, और यहाँ पर ये टिप्स लेकर आई है Chinese Taipei की टीम विमेंस टीम से अपनी।
वो टाई हो गया था।
तीन का डिफेंस, सुपर टैकल अपॉर्चुनिटी, लंबे हाथ, लंबा कद, सचिन तंवर मैट पर मौजूद, क्या भेद पाएंगे? और ये टच यहां पर गलतियां बार बार कर रहे हैं।
और ताइवान का जो डिफेंस है वो बिल्कुल टूट चुका है, बिल्कुल ही खराब हो चुका है। दो प्लेयर बचे हुए हैं, ऑल आउट की स्थिति में है ताइवान की टीम, और यहाँ पर सब्स्टिट्यूट किया गया है ताइवान को 10 नंबर को सब्स्टिट्यूट करके एक नंबर को डाला गया है। लेकिन अब हमारा हमारी जो स्थिति है वो अच्छी है क्योंकि इनसे पहले मुकाबला लड़ चुके हैं, लेकिन इतना मार्जिन नहीं होना चाहिए था।
लड़ चुके हैं,
अगर हम देखें, अगर इस आठ मिनट में भी तो भी हमने कम पॉइंट कमाए हैं।
बिल्कुल।
ये चीज़ दर्शाती है कि हम मतलब इतने और सुरजीत का अच्छा इंडिविजुअल ब्लॉक था, काफ़ी अच्छा ब्लॉक है और सुरजीत इस ब्लॉक के नाम से जाने जाते हैं।
और अब एक और कहीं ना कहीं ऑल आउट,
मुस्कुराहट और पवन के चेहरे पे मुस्कुराहट, और ये दे दिया जी बिल्कुल।
और एक और ऑल आउट कहीं ना कहीं दे देंगे। आखिरी प्लेयर मौजूद है, किसको जाएगा ये पॉइंट? कौन गया था भाई रेड पे? चलिए ये भी ठीक है, ऑल इन हो गए हैं। अब एक नंबर के खिलाड़ी बाहर जाते हुए, दस नंबर वापस आते हुए।
अब काफ़ी मार्जिन आ चुका है गेम में, शायद 22 पॉइंट का किल से लीड कर रही है इंडिया टीम।
और अब pawan Sherawat भी मैच छोड़ रहे हैं। सात पॉइंट कलेक्ट किए और सात पॉइंट के बाद अब मैच छोड़कर जा रहे हैं।
आकाश जी
आकाश शिंदे को लाया गया, जिन्होंने कल टीम की तरफ से सबसे ज्यादा रेड पॉइंट्स कलेक्ट किए थे। अगर इस वक्त की जो स्कोर लाइन चल रही है उसके बारे में बात करें तो इकतालीस उन्नीस चल रही है। दूसरी तरफ भारतीय टीम के कप्तान को रेस्ट दिया गया है, दो बार से लगातार खेल रहे हैं, 20-20 मिनट टाइम आउट दिया गया है। अगर आपको इंडिविजुअल स्कोर बताएं तो pawan Sherawat के सात पॉइंट थे, मैच छोड़ चुके हैं। naveen express आठ पॉइंट सुपर टेन से काफी करीब नजर आ रहे हैं। और सचिन तंवर ने सेकंड हाफ में आके खलबली मचाई है, आठ पॉइंट कलेक्ट कर चुके हैं मोहित भाई।
मतलब ये आठ मिनट में उन्होंने आठ पॉइंट कलेक्ट कर दिए।
आठ मिनट में आठ पॉइंट और एक रेड को छोड़ के सब में रेड ये पॉइंट लेकर आए।
ये सचिन में वो स्पीड है, जैसे अर्जुन हर प्लेयर में है इंडिया का जो भी ये रेडर राइडिंग रेडर गए हुए हैं हमारे टीम को देश को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, तो इनमें हर एक में स्पीड है।
बिल्कुल
जैसे अर्जुन देसवाल लेजी होके रेड कर रहे थे, एक बार पवन ने भी की तो टैकल हो गए, तो इनमें स्पीड है, एक्टिव रहना चाहिए।
बिल्कुल
आप एक बहुत बड़े टूर्नामेंट के लिए गए हुए हैं तो वो बहुत बड़ा टूर्नामेंट आप में आपको एक्टिव रहना पड़ेगा।
बिल्कुल पड़ेगा। और कहीं ना कहीं जो हम ब्रॉन्ज जीते थे 2018 में, उसका रंग बदलना है।
बिल्कुल।
और चांस लिया था 11 नंबर के खिलाड़ी ने, शानदार एक्रोबैटिज्म दिखाया था, पॉइंट नहीं मिला, लेकिन 41-19 के स्कोर लाइन से भारतीय टीम काफी आगे चल रहा है। इस वक्त में 22 पॉइंट का मार्जिन है दोनों टीमों के बीच में। असलम इनामदार को मैट पर भेजा गया है और असलम इनामदार चेंज होकर आए थे और पहले ही रेड में
पहली रेड थी, बोनस की ट्राई जरूर किया है, देखते हैं होती है या नहीं होती। और ये पॉइंट दिया चार नंबर लगातार, जो ताइवान के खिलाड़ी है चार नंबर लगातार डिफेंस में लूज कर रहे हैं, टूटते जा रहे हैं। और ये ये दिखाता है, ये दर्शक अगर ताइवान जो ऑल आउट दिया है इंडिया को, वैसे ही अगर अपने आप को संभाले तो शायद मार्जिन इतना ना हो, लेकिन टीम इंडिया हमें हम आगे।
ना हो। और यहां से सुरजीत परवेज भैंसवाल से गलती होती हुई, मतलब ज्यादा समय नहीं देना चाहते थे, इसीलिए काफी ज्यादा एडवांस टैकल किया। बॉक लाइन भी क्रॉस नहीं कर पाए थे, बॉक लाइन के ठीक पहले ही काफी ज्यादा एडवांस टैकल और एक पॉइंट मिलता हुआ।
इस बीच ताइवान को दूसरी तरफ सचिन तंवर रेड पर मौजूद, छह का डिफेंस, बोनस अवेलेबल और एक पॉइंट टो टच यहाँ पर क्लेम कर रहे हैं टो और नहीं नहीं डिनाई कर दिया है।
टो टच का क्लेम किया है लेकिन नहीं हुआ। और ये सचिन ने दो
बहुत ही शानदार, यहाँ पे तीन पॉइंट मेरे ख्याल से मिल गया है। भारतीय टीम की पहली सुपर रेड क्या ये हो सकती है?
दो दो पॉइंट मिले आई थिंक, क्योंकि दो पॉइंट दिए है।
एक चेन से आए तो पीछे मेरे ख्याल से एक ने पैर उठाए थे।
वो बाद में आ, बाद में आता, वो चला गया था, बाद में आता तो दो पॉइंट ही दिए हैं या तीन दे दिए।
अच्छा और, और तीन दे दिए, तीन पॉइंट दे दिए गए हैं और इसी बीच सुपर रेड और सुपर टेन भी होता हुआ सचिन तंवर का इसी के साथ।
सुपर रेड,
और आ, मांग कर रहे हैं रेफरल की, क्या रेफरल लेंगे, तीन पॉइंट हुए हैं या नहीं, और रेफरल यहाँ पे लिया जा रहा है। सिंस टेक्नोलॉजी इतनी है नहीं, एक ही कैमरा एंगल यूज कर रहे हैं, तो रेफरी के लिए भी इतना इजी होता नहीं है मोहित भाई कि हम चार अलग अलग एंगल से देख लें।
बिल्कुल बिल्कुल। और लेकिन सचिन देखो ये स्किल्स निकलने की स्किल तो हमारी टीम इंडिया ओवरऑल भरी पड़ी है टैलेंट से, लेकिन वो टैलेंट पता नहीं कहाँ लेजी से हो जाते हैं, वहाँ टैकल हो जाते हैं, डिफेंस में भी लेजी हो जाते हैं, ये सोचते हैं कि एडवांस टैकल कर ले, तो वहाँ छोटी छोटी हम गलती कर सकते हैं।
बिल्कुल,
लेकिन जो आने वाले जो दो मैच है, कल का और परसों का, वो सबसे बड़े मैच है, वहां पर आपको लेजी होना ही नहीं है, पूरे 40 मिनट एक्टिव रहना पड़ेगा, किसी भी हालत में आपको एक्टिव रहना पड़ेगा।
हाँ जी <laughs> बिल्कुल। <clears throat> और सुपर टेन लगा दिया है यहाँ पर। रेफरल मांगा था ताइवान की टीम ने और रेफरल को डिनाई कर दी है। चार खिलाड़ी शेष है अब, एक और सुपर रेड भारतीय टीम क्या करेगी और ऑल आउट दे पाएगी या नहीं, लेकिन उससे पहले डिफेंस में 11 नंबर के खिलाड़ी को बाहर करना पड़ेगा। 45-20 चल रहा है, 25 पॉइंट से भारतीय टीम आगे है और बोनस का अटेम्प्ट था, बोनस का अटेम्प्ट, क्या बोनस मिलेगा? नहीं, बोनस को नहीं दिया गया है। इस बीच आकाश शिंदे अपनी पहली रेड लेकर आते हुए चार का डिफेंस किया। आकाश शिंदे कल का प्रदर्शन दोहरा पाएंगे या नहीं <clears throat> देखना होगा। पहला पॉइंट
आकाश शिंदे में, आकाश शिंदे में भी स्पीड काफी है, जैसे असलम इनामदार में है या आ, तो उनमें भी वो टैलेंट है।
बिल्कुल
लेकिन पहली रेड थी तो भारत की टीम, भारतीय kabaddi टीम के आकाश शिंदे की पहली रेड और एमपीटी रेड आई थिंक ये हो सकती है, और एमपीटी रेड है।
एम्प्टी रेड है बिल्कुल। और दूसरी तरफ सुबह का गेम में अं-, अंतिम पंघाल मैच गवा बैठी थी। दूसरी तरफ रेसलिंग की बाउट चल रही है, पांच दो से जापानीज टीम आगे चल रही है इस वक्त, लेकिन भारतीय टीम को वापसी करनी होगी। रेड जर्सी में मनीषा, मनीषा कल्याण, मनीषा काद्यान माफ कीजिएगा, क्या पॉइंट ला सकती हैं या नहीं, मार्जिन को कम करना पड़ेगा। और kabaddi का एक्शन भी लगातार हम आप तक पहुंचाते जा रहे हैं। Kabaddi रेसलिंग साथ में चल रहा है और इसके ठीक बाद गोल्ड मेडल मुकाबला विमेंस कंपाउंड टीम का होने वाला है आर्चरी में, और इस बीच शानदार टैकल।
और ये टैकल सचिन तंवर का, लेकिन पीछे रेफरी कुछ कर रहे थे, मेरे को दिखा। और ये और सचिन का निकलना अच्छा था, लेकिन चार नंबर ने जो किया बाहर कर दिया,
डबल लेग होल्ड करके बाहर कर दिया है। मोमेंटम जो रन पे बाहर ही जा रहे थे सचिन। और यहाँ पर कुछ गहमा गहमी कुछ
वो लाइन आउट हो गया लास्ट की, शायद लगता है मेरे को लाइन आउट हो गया, इसलिए ये चीज़ देखी जा रही है। यही छोटी छोटी चीज़ें हैं ना जो रेफरी होते हैं या लाइनमैन होते हैं वो देखते हैं।
मेरे ख्याल से
तो
और दो खिलाड़ियों को बाहर किया जा रहा है मोहित भाई। <clears throat> दस और छह नंबर, सात नंबर।
वन वन की डिमांड है, ईच वन की डिमांड है ताइवान की ओर से, और एक पॉइंट दे दिया गया है।
और एक पॉइंट भारत को दे दिया गया है यहाँ पे
सचिन सेफ हो गए हैं, आई थिंक सचिन सेफ हो गए हैं।
और ये वाले पॉइंट मेरे ख्याल से टीम के खाते में जाते हैं, प्लेयर के खाते में नहीं जाते मोहित भाई।
हाँ, ये नहीं, अगर ये हाँ टीम के खाते में टच नहीं हुआ था, हाँ तो टीम के खाते में जाएंगे, सचिन के उसमें नहीं जाएंगे।
हाँ, क्योंकि खुद तो सचिन आउट हो गए थे, बिल्कुल।
तो एक पॉइंट और मिला इंडिया टीम को।
और ये हुआ था यहाँ पर, अच्छा टच होने के पहले, टच होने के बाद बाहर चले गए थे, तो एक पॉइंट अवार्ड किया गया भारतीय टीम को। देखना होगा 11 नंबर के खिलाड़ी मैट पर मौजूद, भारतीय डिफेंस जो कि और यहाँ से
और विशाल भारद्वाज फिर एडवांस टैकल करने की कोशिश करते हैं। आप ये देखो कि ताइवान की जो एक्टिवनेस वो ज़्यादा है, आप उनकी स्पीड शायद काफ़ी ज़्यादा है, उनको टेक्निक का पता नहीं है।
बिल्कुल, और गेम अवेयरनेस भी मोहित भाई काफी ज्यादा है, क्योंकि उन्हें पता होता है कब उनकी तरफ खिलाड़ी आ रहा है।
बिल्कुल।
और यही वजह रही कि विशाल भारद्वाज लगातार पॉइंट गवा रहे हैं। इस बीच एक पॉइंट यहां से ले गए, एक और पॉइंट यहां पर भारतीय टीम को मिलता हुआ सचिन तंवर। दूसरी तरफ हम विजुअल्स देख रहे हैं पुराने जो जब जैसे आउट हुए थे सचिन तंवर, दूसरी तरफ सैतालीस बाईस हो चुका है स्कोर, सात मिनट का समय शेष है। और ये रहते रहते बच गए, लॉबी में जाते बच गए।
काफ़ी अच्छा, मतलब लास्ट सात मिनट बची हुई है गेम की, लेकिन काफ़ी अच्छा मेरे को मतलब फील आ रही है कि मैं वहीं यार कि मैच देख लूँ, मैं बोलूँ ना, काफ़ी अच्छा लग रहा है, इंटरेस्टिंग मैच दिख रहा है।
बिल्कुल
शायद आप लोगों को नहीं दिख रहा, लेकिन हम दिख रहे हैं, हम आपको सारी अपडेट दे रहे हैं। और ये असलम इनामदार की शायद दूसरी राइड है, पहले राइड में वो आए थे और लेके गए थे, बिल्कुल
एक पॉइंट मिल गया था, काफी इजीली मिल के गया था, लेकिन यहाँ पर जद्दोजहद करनी पड़ेगी। चार का डिफेंस, जो कि चार और पांच का डिफेंस काफी सॉलिड माना जाता है kabaddi में, देखना होगा।
बिल्कुल
दूसरी तरफ एक बड़ी अपडेट, पूजा गहलोत ने सेमीफाइनल में एंटर कर लिया है रेसलिंग अपनी वेट कैटेगरी में। तो भाई सुबह की पहली खुशखबरी यहां पर आती हुई, और दूसरी ये कि गोल्ड मेडल मुकाबला भी भारतीय आर्चरी टीम खेलेगी, महिला टीम। और तीसरी खुशखबरी हमें मिल जाएगी कि kabaddi टीम भी जीत गई है मेंस की। तो कई कल सेमीफाइनल
कल सेमीफाइनल मुकाबले के लिए। हाँ, तो छह मिनट की बात हो रहा है कल सेमीफाइनल के लिए।
नहीं नहीं मोहित भाई, एक अभी दोपहर में भी है अपना, जापान, जापान से खेलना है।
हाँ सॉरी,
<laughs> जापान से।
एक डेढ़ बजे भी मैच है, सॉरी भूल गया था मैं। और वो क्लेम करते हुए फिर ग्यारह नंबर के रेडर और क्लेम करते हुए
और आकाश शिंदे पर क्लेम हुआ है, आकाश शिंदे को टच करने का प्रयास किया गया था और आकाश बाहर जा रहे हैं, लॉबी में जा रहे हैं, लेकिन भारतीय टीम ने एक रेफरल लिया है। और
ये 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 करना क्या है, हमें घर तो लेके नहीं जाने, तो एक बार पता तो लगा ले कि रेफरल में वो झूठ बोल रहे थे, लगा है या नहीं लगा है, बहुत सारी चीज़ें हैं।
हाँ। बिल्कुल
काफ़ी अच्छा मैच दिखाया वैसे ताइवान की टीम ने, काफ़ी अच्छा मैच दिखाया है।
बिल्कुल। मैच दिखाया और
और सच में एक नए नए जैसे नई नई टीम है, चैंपियनशिप खेल का है, वहाँ वन साइड था, यहाँ भी ऑलमोस्ट वन साइड है, लेकिन फिर भी अपने आप को सुधारा है कहीं ना कहीं।
बिल्कुल। और दूसरी तरफ यहाँ पर हम देख रहे हैं भाई नील गेमर भाई पूजा सेमीफाइनल हार गई। नहीं भाई पूजा सेमीफाइनल नहीं हारी है, वो मनीषा हारी थी। और दूसरी तरफ आ, हम देख रहे हैं अंतिम पंघाल हारी थी।
पंगाल
तो भाई पूजा ने क्वालिफाई कर लिया है। और दूसरी तरफ जो है थैंक यू, दूसरी तरफ जो है आ, अंतिम पंघाल अपना बाउट गवा बैठी। अंतिम पंघाल काफी बड़ा मेडल प्रोस्पेक्ट थी क्योंकि वो आ रही थी विनेश फोगाट की जगह।
नहीं, अभी उनको एक चांस मिलेगा, उनकी जो हाँ
रेप रेपचेज में मिल सकता है अगर उनकी प्रतिद्वंदी फाइनल में पहुंच जाती हैं तो।
पहुंच जाती है तो।
तो यहां पर मेडल
सचिन फिर गया भारतीय टीम के जो सचिन है kabaddi के, तो फिर दोबारा गए हैं और हल्के हल्के मूवमेंट कर रहे कर रहे हैं। लेकिन सचिन को भी ये जानना होगा कि इनके सामने हल्के मूवमेंट ना करें, इनमें थोड़ी स्पीड ज़्यादा है।
बिल्कुल
आप वे तीन टैकल याद कर लीजिए सचिन भाई जो हुए थे अर्जुन देसवाल को और पवन को, तो आप अपने मूवमेंट कंटिन्यू रखिए, अपनी जो ताकत है, जो आपका एक्सपीरियंस है, उस पर बिल्कुल ध्यान दीजिए।
हुए थे अभी थोड़ी देर पहले।
और ये दोनों तरफ से एमपीटी रेड लगती हुई लास्ट पाँच मिनट का समय रह चुका है इस मैच का, और काफ़ी मतलब मज़ा आ रहा है मैच में।
आखिरी
और सच में यार मेरा बोलने का मन नहीं कर रहा। अब जैसे हम लीग में आएंगे या ऑक्शन में आएंगे, आपके पास ऑक्शन होगा नौ तारीख को, या फिर लीग में मैं रहूँगा जुड़ा, तब तो आपके कमेंट पढ़ूंगा।
नौ तारीख को भाई।
अभी तो क्योंकि अब भी जब लीग का काम है, लेकिन अभी इंडिया का काम है, तो इंडिया को रिप्रेजेंट कर रहे हैं ये हमारे kabaddi के खिलाड़ी, और बहुत सारे गेमों में भी कर रहे हैं।
भी
कल आपने बताया था कि अब की बार शायद मेडल इतने आए कि रिकॉर्ड रिकॉर्ड
सौ पार, अब की बार सौ पार। हमने कल मोहित भाई रिकॉर्ड तोड़ दिया था और जब आप थे मौजूद थे हमने तभी तोड़ दिया था रिकॉर्ड।
तोड़ दिया था।
मैं बता नहीं पाया क्योंकि उस वक्त टीम इंडिया जीत रही थी तो उसकी खुशी थी, लेकिन टीम इंडिया ने कल रिकॉर्ड तोड़ मेडल जीते। अस्सी मेडल हमने जीत लिए हैं और बीस मेडल दूर हैं। अब की बार सौ पार से जो हैशटैग अब की बार सौ पार आ, लाया गया था कि क्या भारतीय टीम सौ मेडल जीत पाती है, सौ का आंकड़ा छू पाती है, तो भाई सौ का आंकड़ा हम बिल्कुल छू सकते हैं। अब ढेर सारा एक्शन आएगा। रेसलिंग में बजरंग पूनिया भी देखने मिलेंगे, दीपक पूनिया जो कि ओलंपियन रह चुके हैं, ढेर सारा एक्शन लेकर आएंगे आपके लिए। कबड्डी टीम हमारी महिला और पुरुष दोनों हमें गोल्ड लाकर दे सकती है, क्रिकेट टीम गोल्ड लाकर दे सकती है। सेमीफाइनल मुकाबला कल खेलेगी अपना बांग्लादेश के अगेंस्ट। इसके अलावा अभी आज एथलेटिक का आखिरी इवेंट खेला जाएगा, ब्रिज के फाइनल में पहुंच चुके हैं हम। तो यार बहुत सारे मेडल है अभी तो। और बैडमिंटन खासा लक्ष्य सेन इंडिया के सबसे बड़े प्रोस्पेक्ट, इसके अलावा सात्विक साईराज और चिराग शेट्टी की जोड़ी जो कि वर्ल्ड रैंक नंबर तीन जोड़ी है, वहां से हम एक गोल्ड जरूर एक्सपेक्ट कर रहे हैं। तो
लास्ट तीन मिनट और सचिन फिर गए हैं, तेईस ताइवान के और फोर्टी सेवन भारत का स्कोर है। काफ़ी अच्छा स्कोर है, डिस्टेंस है, लेकिन हम सोच रहे थे कि ये पचास पार या साठ पार, साठ पार का हमारा इरादा था, हो सकते हैं तीन मिनट बाकी है अभी, ऑल आउट आ गया तो हो सकते हैं, लेकिन एमपीटी रेड और सचिन बार बार में पॉइंट लेके लेके आते हुए सचिन सचिन काफ़ी समझदारी से ये मुकाबला खेल रहे हैं और ताइवान के एक खिलाड़ी दो नंबर की जर्सी में इनकी स्पीड और बोनस हंड्रेड परसेंट मिल सकती है इनको, और ये बोनस मिल गई है।
ए, एक पॉइंट लेकर गए, एक पॉइंट लेकर गए। मेरे ख्याल से बावन बावन तिरपन पॉइंट से ज्यादा भारतीय टीम का स्कोर नहीं जाने वाले मोहित भाई।
क्योंकि अभी तीन से बाहर टीम की चार रेड आ सकते हैं तो चार पॉइंट मिल सकते हैं, या मल्टीपल रेड लग गई तो पॉइंट होगी तो ज़्यादा भी जा सकते हैं, लेकिन काफ़ी अच्छा चल रहा है।
बिल्कुल। और चल रहा है अभी तक बिल्कुल।
आकाश शिंदे, मेरा बोलने का मन कर गया, आकाश शिंदे आए हैं और एमपीटी रेड पे ज़्यादा भरोसा कर रहे हैं क्योंकि गेम जीत चुके हैं।
आज अभी तक एक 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 भी पॉइंट अभी तक कलेक्ट नहीं किया है आकाश शिंदे ने,
हाँ, कलेक्ट बेशक नहीं किया, ये गेम जीत चुके हैं, क्योंकि मैं बार बार वही बोलते आ रहा हूं कि हमारे मेजर मुकाबले और पॉइंट लेके गया है, टो टच किया है आकाश शिंदे ने, काफी अच्छा लग रहा है, मनोरंजन मैच है।
और एक पॉइंट ले लिया है यहां पर।
दो नंबर आए थे ला पिछली राइड में, अपनी एक कंट्री के लिए एक बोनस कलेक्ट जरूर किया था, अपनी टीम के लिए एक बोनस कलेक्ट जरूर किया था। अब देख, देखना होगा कि क्या करेंगे। लास्ट दो मिनट का समय है और सुरजीत ने टैकल कर लिया है आसानी से, और यहाँ पर ताइवान के दो प्लेयर रह चुके हैं, ऑल आउट की स्थिति बन चुकी है, तो साठ के आसपास पहुंचने की उम्मीद है, शायद 58, 57 तक पहुंच जाएंगे।
बिल्कुल।
लेकिन ताइवान की टीम ने जितना अच्छा खेला है चैंपियनशिप के, और ये आकाश शिंदे का सुपर टैकल हो गया, और सच में वो यूज भी लग रहे थे, है ना, बॉडी उनका साथ नहीं दे रही थी, लेकिन ताइवान की टीम ने जितना अच्छा गेम खेला है काफी सराहनीय है।
और आकाश सुपर टैकल हो गए हैं।
हमारी टीम का तो है ही, क्योंकि इंडिया टीम तो अच्छी है kabaddi में, और इनकी तारीफ हम जितनी भी करें उतनी भी कम है, लेकिन ताइवान की तारीफ हम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि नई टीम चैंपियनशिप में जाके वहां से सीख लेके यहाँ अपने आप को
डेट इंडिया टीम तो अच्छी है ही बेशक, स्टैंड किया है बिल्कुल, खड़े हुए हैं वहां पर।
सीखा है और टैकल करने की पूरी कोशिश की है।
असलम इनामदार,
धुरंधर रेड रेडरों को टैकल किया है, असलम इनामदार आते हुए।
आखिरी एक मिनट का समय शेष, असलम इनामदार मौजूद है इस वक्त रेड पर, तीन का डिफेंस। क्या एक बार फिर से भारतीय टीम को सुपर टैकल फेस करना पड़ सकता है या थोड़ा सा ट्राई करेंगे यहाँ पर और पॉइंट के प्रयास के चक्कर में भारतीय टीम कहीं ना कहीं पॉइंट लूज ना कर दे, तो इसीलिए एम्प्टी रेड पर भरोसा जताएँगे। और ये संभवतः आखिरी दो रेड और होंगी, तो इस सेकेंड लास्ट रेड हो सकती है। Chinese Taipei नंबर एक खिलाड़ी,
शायद ये लास्ट ही राइड हो सकती है मेरे हिसाब से। अगर ये इन्होंने पूरा समय लिया, तीस सेकंड लिया, तो यही मैच खत्म हो जाएगा।
और समय तो देखिए पूरा ही ले रहे हैं मोहित भाई ये।
<laughs> अगर जल्दी कर दी तो हमारी भारतीय टीम की एक रेड और आ सकती है। काफी अच्छा बोनस लिया है, बोनस लेके टाइम देख रहे हैं, वो भी सोच रहे हैं कि एक बोनस लेके संतुष्ट हो जाए, क्योंकि जीत तो सकते नहीं है और ऐसी धुरंधर टीम से तो कैसे जीतेंगे।
बिल्कुल
और एक रेड आई थिंक मैच खत्म हो गया है और बोनस ले बोनस भारतीय टीम ने जरूर दी थी ताइवान को, और ये स्कोर सताइस पचास पे सिमट गया है। भाई के भी नहीं हुए कि उन्होंने बोला था 52 हो जाएंगे, मैंने बोला था 58 तक हो जाएंगे, अगर ऑल आउट हो जाएगा तो आकाश शिंदे ने हमारी बातों पर पानी फेर दिया, बातों पे फेर दिया।
बावन बावन तिरपन हो जाएगा, उम्मीदों पर पानी फेर दिया यहाँ पर। भाई ना हमारी चलेगी ना तुम्हारी चलेगी, पचास के आंकड़े पर रहेंगे। और पचास सत्ताईस से भारतीय टीम ने मुकाबला जीत लिया है, तेईस पॉइंट के अंतर से बड़ी जीत, लेकिन कहीं ना कहीं बहुत सारी खामियां आज देखने को मिली है, तो उन खामियों पर भी हम खासा नजर गड़ाएंगे, क्योंकि कुछ ही देर बाद, कुछ घंटों बाद इंडियन टीम मुकाबला खेलेगी जापान से, और वहां पर भी अच्छा खासा मैच टाइम देखने मिलेगा हमें सचिन तंवर से, जिन्होंने अपना सुपर टेन लगा दिया और शानदार अभी तक का मुकाबला चल रहा है जो सचिन तंवर दिखा रहे हैं। मैट पर मौजूदगी उनकी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है इंडियन टीम के लिए। लंबे लंबी कदकाठी, अच्छी खासी रीच, लॉन्ग आर्म्स है, तो टच वच भी लगा देते हैं और बोनस तो कलेक्ट कर ही लेते हैं मोहित भाई।
जापान से अपना मुकाबला डेढ़ बजे जो अपना मुकाबला जापान से है, स्टार्टिंग देखो हमने हमने स्टार्टिंग स्लो की थी, लेकिन दो मिनट के बाद हम तेज हो गए, गलतियां की अर्जुन देसवाल ने, लेकिन उनको सुधारा भी।
जापान से अगला मुकाबला, बिल्कुल।
pawan Sherawat इतने अच्छे खेलने के बाद एक गलती किया है, टैकल हो जाता है, मैं उसमें कोई इशू नहीं है, लेकिन आप वो गलतियां मत करो, क्योंकि दूसरी टीमें जो आपकी कंपटीशन में खड़ी है, पाकिस्तान और ईरान, वो आपकी गलतियां देख रही है, वो सब प्रिपेयर होके आए हैं।
बिल्कुल।
और ये जैसे अभी मैच था ताइवान के साथ, तो ये एशियन चैंपियनशिप में आपने इनको वन साइड, आज भी वन साइड आ रहा है, लेकिन इतने टैकल या करवाए नहीं होंगे। आई थिंक टैकल कराए नहीं थे,
पिछली बार पिछली बार पिछली बार मेरे ख्याल से 20 से कम पॉइंट थे Chinese Taipei के, और Chinese Taipei वहां से सीख कर आई है।
टैकल भी नहीं होगे इंडिया टीम के उन, और यहाँ आज उन्होंने टैकल ही इतने कर दिया, सुपर टैकल कर दिया, पवन जैसे प्लेयर को टैकल कर दिया, नवीन पे भी हाथ आजमाया, मतलब अपने आप को घुसा रहे थे इंडिया टीम के रेड रो में टैकल करने की पूरी जिद्दोजहद थी, लेकिन ताई ताइवान की सच में तारीफ करनी होगी और इंडिया टीम तो सच में अच्छी है, लेकिन ये जो कमियां हैं ये आगे आने वाले मैचों में सुधारनी चाहिए।
टैकल बिल्कुल। बिल्कुल। तारीफ करनी पड़ेगी।
अ, मैं फिर वही बात बोलता हूँ भाई कि हमें स्टार्टिंग अंत भला तो सब भला।
सब भला, बिल्कुल। तो भाई सचिन तंवर सबसे ज्यादा रेड पॉइंट कलेक्ट करके बने हैं भाई star of the match, super ten लगाया और फाइनल मूवमेंट्स में आए थे, लास्ट सेकंड हाफ में आए थे और वहां से आके जिस पेस से इन्होंने भारतीय टीम को आगे बढ़ाया कहीं ना कहीं दिलचस्प। भारतीय टीम की तरफ से सात पॉइंट कलेक्ट किए pawan Sherawat ने। naveen express कहीं ना कहीं निराश होंगे, सुपर टेन से चूक गए, लेकिन भारतीय टीम को आठ इंपॉर्टेंट पॉइंट देकर गए। बात करें डिफेंस में तो सुरजीत ने आज कमाल किया। सुरजीत के ब्लॉक्स तो भाई सभी सभी दीवाने हैं सुरजीत के ब्लॉक के, तो चार पॉइंट सुरजीत ने लिए। नितेश के नाम रहे तीन पॉइंट, जिन्होंने कल डिफेंस में सबसे ज्यादा पॉइंट लिए थे, हाई फाइव लगाया था। अर्जुन देसवाल निराश किया है कहीं ना कहीं मूवमेंट से भी और पॉइंट कलेक्ट नहीं कर पाए, उससे भी दो पॉइंट गवाए हैं और आउट कई बार हुए हैं, दो पॉइंट लिए हैं और आउट कई बार हुए हैं। इसके अलावा आकाश शिंदे एक पॉइंट लिया, असलम इनामदार एक पॉइंट लिया। और असलम का हालांकि पांच मिनट में भेजे गए थे तो उनका रोल था कि ज्यादा से ज्यादा टाइम ले लो आप।
अ, बिल्कुल, और सारे प्लेयर भारतीय टीम के काफ़ी अच्छे थे और काफ़ी अच्छा उन्होंने किया है, काफ़ी अच्छा लगा मैच देख के। लेकिन मतलब भारतीय टीम जो kabaddi टीम है वो बिल्कुल परफेक्ट टीम है।
बिल्कुल बिल्कुल।
ये गलतियां जो आज हुई है या कल हुई है, कंटिन्यू आप देख रहे हो चलती आ रही है। ये गलतियां हमें कल नहीं करनी, परसों नहीं करनी, हमें इन गलतियों से सीख लेनी चाहिए।
चलती आ रही है,
अब आप मान मान लिया कि आपके पास आपके सामने जो टीम खड़ी है वो ताइवान ताइवान थी या जापान है या बांग्लादेश है या थाईलैंड है, वो मान लिया आपके सामने फीकी टीम है, लेकिन आप मुकाबला तो दे रही है ना।
लेनी चाहिए भाई। ताइवान आप एक्चुअली हल्के में नहीं ले सकते ना मोहित भाई, आ, मतलब मुकाबला वो भी खेलने हैं और कहीं ना कहीं उन्होंने भी,
हाँ, और वो दे भी रहे हैं, वो टैकल जैसे कर रहे थे। अब देखो कितने एडवांस टैकल किए आज अर्जुन देसवाल के, पवन के, तो काफी एडवांस टैकल किए, तो वो सीख रही है।
हाँ बिल्कुल।
आप अपने आप को यूज ना करके ये चीजें, इन चीजों पे ध्यान देना चाहिए भारतीय टीम को।
भारतीय टीम को। और दूसरी तरफ kabaddi के बारे में तो हम लगातार चर्चा करेंगे ही। गोल्ड मेडल मुकाबला इंडिया वर्सेस ताइवान के ही बीच होने वाला है। आर्चरी में महिला टीम हमारी शिरकत करेगी। अभी तक जबरदस्त रिकॉर्ड्स रहे हैं और लगातार टेन पॉइंटर बुल्स आई पे बुल्स आए और इसी के साथ आर्चरी की शुरुआत हो गई है। तो आर्चरी के बारे में भी बात करेंगे। फाइनल मुकाबला है, गोल्ड मेडल भारतीय टीम यहां से ला सकती है, आ, देखना होगा। शुरुआत हो चुकी है और पहला पॉइंट जो आया है नाइन पॉइंटर आया है भारतीय टीम के प्लेयर से। अब बारी है, आ, देखते हैं भारतीय टीम की दूसरी खिलाड़ी जो कि मिक्स टीम इवेंट में पार्टिसिपेट कर रही है, क्या ये दस पॉइंटर मार पाएँगे या नहीं, टेन पॉइंटर लगा पाएँगे या नहीं। तो नाइन पॉइंटर लगाया है, दो नाइन पॉइंटर भारतीय टीम ने अभी तक मोहित भाई लगाए हैं। और ज्योति सुरेखा वेनम जो कि टीम इंडिया की रैंक नंबर वन खिलाड़ी हैं, कल इन्होंने गोल्ड जितवाया था मिक्स्ड टीम इवेंट में जो कि ओजस प्रवीण देवताले के साथ है। आज क्या ये वापस से दोहरा सकती हैं वो कारनामा, देखना होगा। आर्चरी दो स्टार्टिंग के जो पॉइंट थे वो नाइन पॉइंट थे और दस पॉइंट और, और रैंक नंबर वन से हम इसी तरह की उम्मीद करते हैं कि लगातार टेन पॉइंटर आप लगाए।
दस पर बिल्कुल।
दूसरी तरफ ताइवान जो कि अभी थोड़ी देर पहले kabaddi में भी हमने देखा था, इंडिया वर्सेस ताइवान हो रहा था, सेम यहां से ही छोड़ के कंटिन्यू कर दिया है।
सेम मुकाबला यही है और <laughs> लेकिन भारतीय टीम जो kabaddi टीम है उनको सीख लेनी होगी और काफी अच्छी टीम है, शायद हमारी बोलने की जरूरत नहीं है, वो भी देख रहे होंगे क्योंकि कोच भी संजीव बाल्यान गए हुए हैं, भास्कर कोच गए हुए थे, संजीव बाल्यान को अर्जुन अवार्ड है, एशियन गेम खेले हुए हैं, तो उनको अनुभव है kabaddi टीम का।
बिल्कुल संजीव बालियान। और अनु, अनुभव मोहित भाई उनको pkl का और भी ज्यादा है क्योंकि सबसे ज्यादा ट्रॉफीज उनकी टीम के नाम ही है pkl की, तो जयपुर पिंक पैंथर्स के नाम
हाँ, जहां भी वो गए, जहां भी वो गए हैं, जयपुर पिंक पैंथर के वो कोच थे, उन्होंने लास्ट सीजन भी जितवाया है और काफी अच्छा, मतलब एक शांत स्वभाव के कोच है, ज्यादा नहीं बोलते।
जितवाया है। बिल्कुल बिल्कुल।
आपने नोट किया होगा, हम देख रहे हैं जैसे एशियन गेम में या आप pkl में भी देखो कि हंसते रहते हैं स्माइल से, वो फेस करना चाहते हैं सारी चीजें और वो एशियन गेम खेले खेल चुके हैं दो, तो उनको पता है कि क्या हो सकता है क्या नहीं हो सकता, ये सारी चीजें।
अच्छा मोहित भाई, एक ऐसे ही मेरे दिमाग में क्वेश्चन आया, आपके सबसे फेवरेट कोच कौन रहे हैं, मतलब जितने भी फ्रेंचाइजी अगर pkl की बात करें तो
अ, सर मेरे कोच जो यह एशियन गेम में जा गए हुए हैं, भास्करन भी है, रणधीर कोच साहब भी रहे हैं, क्योंकि रणधीर कोच साहब ने मैं मैं बैंगलोर बुल से खेला था जब काफ़ी सहयोग किया था और मेरे को कभी डांटा नहीं है, ये बोलता था तू मेरा शेर है और शेर रहेगा।
गए हैं? बिल्कुल बेंगलुरु बुल्स से, बिल्कुल। चलिए तो भाई यहाँ पर ढेर सारा एक्शन तो जबरदस्त बना ही रहेगा। भारतीय टीम कहीं ना कहीं जो कमियां हैं उनको पूरे करने के इरादे से जापान के अगेंस्ट भिड़ने वाली है। 50 पॉइंट कलेक्ट किए भारतीय टीम ने, 27 पॉइंट मैं कहूंगा अर्न किए हैं ताइवान ने। अच्छा गेम खेला उन्होंने, लिटरली अच्छा गेम खेला। और भारतीय टीम इस वक्त आर्चरी में 54 के 6 अभी तक शॉट्स लगाए हैं और चौवन पॉइंट कलेक्ट कर पाई है। दूसरी तरफ ताइपे की टीम, ताइवान की टीम तीन शॉट्स में 27 पॉइंट लेकर आगे बढ़ रही है और मिस हो गया ये पॉइंट, नहीं 10 नंबर लगा दिया है, टेन लगा दिया है और 10 के साथ भारतीय टीम पिछड़ती नजर आ रही है।
टेन।
अगर तीनों ने, दोनों ही खिलाड़ियों ने बाकी के बचे 10 पॉइंट लगा दिया और दूसरा भी 10 लगा दिया है मोहित भाई, तो सैतालीस हो जाएगा यहाँ से स्कोर। अगर एक और दस मिल जाता है तो तीन पॉइंट की लीड आ जाएगी ताइवान के पास।
ताइवान के पास, बिल्कुल। और मैं भी समझ रहा हूँ आर्चरी को, मतलब दिल, पता है क्या होता है कि जब आप फाइनल मुकाबला खेल रहे हो और अपनी कंट्री का देख रहे हो तो दिल धक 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 कर रहा है। और ये नौ पॉइंट, एक पॉइंट की, दो पॉइंट की लीड कर चुके हैं, तो वो ऐसे दिल घबरा सा रहा है, धक धक, हार्ट बीट बढ़ी हुई है, मतलब इंग्लिश में बोला जाए तो आपकी भाषा में हार्ट बीट बढ़ी हुई है, बोलने का मन <laughs> नहीं कर रहा है और ये क्या हो रहा है, क्या चल रहा है।
बिल्कुल नाइन पॉइंटर दो पॉइंट की लीड है। बिल्कुल।
दो पॉइंट की लीड है, कोई नहीं, इस चीज़ को तो काट लेंगे। एक बार तीन शॉट दस दस के लग जाए तो कटी कटाई है लीड।
बिल्कुल तो यहाँ से देखना होगा क्या भारतीय टीम कमबैक कर पाता है या नहीं। आ, देखना होगा भारतीय टीम की एक खिलाड़ी ज्योति सुरेखा वेनम कमाल कर पाएँगे या नहीं। उनके साथ यंग खिलाड़ियों की जो बाकी दो प्लेयर्स गए हैं भारतीय टीम के दल में, वो ज्योति सुरेखा वेनम से सीख अर्जित कर पाएँगे या नहीं। पिछले जो राउंड रहा था उसमें एट नाइन नाइन का स्कोर रहा था इंडियन टीम का, और यही वजह रही कि जो ताइपे की टीम थी वो आगे निकल गई हमसे। चौवन पॉइंट भारतीय टीम के हैं, छप्पन पॉइंट है ताइवान के पास। तो और
जो हमारे पिछले तीन शॉट लगे थे वो सारे नाइन नाइन पे गए हैं, एट पे।
शॉट्स थे नाइन नाइन एट पे गए हैं, तो कहीं ना कहीं वही पिछड़ गई है वहाँ पे भारतीय टीम। तो लेकिन अभी 24 शॉट टोटल लगाने हैं, आ, तो अभी काफी अच्छा खासा गेम बचा हुआ है, 18 शॉट अभी और खेलने, तो मतलब टोटल तीन सेट और खेलने।
देखो भाइयों, हम kabaddi के साथ साथ आपको आर्चरी का भी ज्ञान दे रहे हैं और ये मिलेगा khelnow टीवी पे मिलेगा
भाई सब सब यहाँ पे, सब यहाँ पे मिलेगा, ढेर सारा एक्शन मिलेगा। बिल्कुल। तो यार बहुत सारे लोग हमारे साथ जुड़े थे, कुछ कमेंट भी ले लेते हैं। डेढ़ को जापान वर्सेस भारत होने वाला है, ठाकुर गेमर्स भाई बिल्कुल हम एक बार फिर से आपके साथ जुड़ जाएँगे जापान। और एट द सेम टाइम भारतीय महिला टीम हॉकी का सेमीफाइनल मुकाबला खेलने वाली है, तो वहाँ से भी डेढ़ बजे एक बीस पे शुरू हो जाएगा हॉकी का मुकाबला।
डेढ़ ही बजे। तो हम आपको यहीं मिलेंगे, यहीं पर जुड़ते मिलेंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आपको यहीं मिलेंगे डेढ़ बजे। लेकिन अब है आर्चरी जैसे है,
आर्चरी है, आर्चरी खत्म हो जाती है मोहित भाई, तब हम लोग भी आज की सेवा समाप्त करेंगे अभी के लिए, दोपहर में फिर मिलेंगे।
हाँ।
तो भाई आर्चरी
अगर आपको आर्चरी का आर्चरी पसंद है, आर्चरी का वो करना है, नॉलेज लेने, तो हम आपसे जुड़े रहेंगे। आप कमेंट पढ़ दो, क्योंकि सुपर चैट भी भेजी थी एक ने, विपुल बाल्यान ने ये भी लिखा था, मोहित भाई मुरादाबाद या पता नहीं कहाँ लिखा हुआ था, वहाँ आ जाओ। आएंगे भाई कभी, घूमते फिरते हरिद्वार जाना होगा तो आपके पास जरूर आके जाएंगे।
जरूर आएंगे भाई। तो वही है कि डेढ़ बजे जापान वर्सेस भारत होने वाला है, भारत वर्सेस जापान होने वाला है, तो वहां पर हम जापान को शिकस्त दे देंगे, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन दूसरी तरफ आर्चरी के एक्शन बयासी पॉइंट भारतीय टीम के हो गए, बयासी का स्कोर बना लिया है नौ शॉट्स के बाद। दूसरी तरफ छप्पन पॉइंट, टेन पॉइंटर लगा दिया है ताइवान के खिलाड़ी ने सात शॉट के बाद छाछठ हो गए हैं ताइवान के। दूसरी तरफ बयासी पॉइंट भारतीय टीम काफी पीछे चल रही है। कहीं ना कहीं एक मिरेकल देखने को मिले तो भारतीय टीम कमबैक कर सकती है। और एरर होना चाहिए ताइवान से, और लगातार दो टेन पॉइंटर लगा दिए, बुल्स आई लगा दिया है, तो छिहत्तर और एक यहां से इनको बस एक सिक्स पॉइंटर भी लगा देंगे तो भारतीय टीम के बराबर पहुंच जाएंगे।
दस टेन बराबर, बिल्कुल।
सात से ज्यादा लगा देते, सात या सात से ज्यादा, तो भारतीय टीम से आगे निकल जाएंगे। और एकाग्रता साफ जाहिर हो रही है उनके चेहरे से। और एक और टेन पॉइंटर, और सबसे क्लोज टेन पॉइंटर इन्होंने ही खेला है।
टेन
तो भारतीय टीम काफी पीछे चल रही है। जो पॉइंट का मार्जिन दो था वो अब चार का हो गया है।
वो चार हो बिल्कुल। और यहाँ पर सारे के सारे टेन के टेन लगाने पड़ेंगे।
मोहित भाई, आर्चरी के गेम में जैसे kabaddi होता है उसमें हमारी काबिलियत होती है और टेन पॉइंटर लगा दिया है, हमारी काबिलियत होती है, लेकिन आर्चरी में आ, काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है कि हवा का रुख किस तरफ है, क्योंकि हवा डायरेक्शन तय करती है कि जो आपका तीर है वो कैसे जाएगा।
और ये टेन
तो यहां पर हवा काफी तेज चल रही है।
मैं मैं देख रहा था जब ये रिप्ले दिखा रहे तो एक और टेन लगा दिया।
एक और टेन
<laughs> और सबसे स्टिक टेन लगाया बिल्कुल बीच में।
बिल्कुल बीच में। तो भाई ग्यारह पॉइंट और ज्योति सुरेखा वेनम भारतीय टीम की रैंक नंबर वन, क्या ये सुपर टेन लगा पाएंगी या नहीं? kabaddi में शानदार सुपर टेन हमने देखे हैं आज ही सचिन तंवर के, और ये सबसे क्लोज टेन लगा दिया है बुल्स आई एक और भारतीय टीम।
अब की बार जो कवर हो सकते हैं, I think उन्होंने नौ नौ के भी लगा दिए तो एक ही लीड बचेगी ताइवान की।
बिल्कुल।
काफी अच्छा मुकाबला यार, दिल धक धक करने लग रहा है। <laughs> क्या दिक्कत है।
और देखते देखते बारह शॉट्स हो गए मोहित भाई, इंडिया के बारह और लगाने हैं तो, और नाइन पॉइंटर लगा दिया और आपकी बात सच होती हुई।
<laughs> बारह नाइन, एक पॉइंट की लीड के तीन <laughs> तीन पॉइंट की लीड बाकी है। अगर दो ने भी नाइन नाइन लगा दिए तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, तो तब भी एक की लीड रह जाएगी ताइवान की।
बिल्कुल, चलिए देखना होगा। और बिल्कुल मेरा एक्चुअली बहुत ज्यादा धक धक करता है और एक और नाइन पॉइंटर लगाया है।
आपका दिल धक धक कर रहा है कि क्या होगा? और नाइन
तो भाई मोहित भाई की बात लगातार सच होती रही। मोहित भाई, जब अगला सेट शुरू होगा तो एक और बार आप प्रेडिक्शन जरूर कीजिएगा, क्योंकि आपकी प्रेडिक्शन सही हो रही है अभी तक,
<laughs> नहीं, मैं kabaddi में प्रेडिक्शन करता हूँ, काफी <laughs> अच्छा लगता है।
काफी सटीक होती है आपकी और रोहित भाई की तो खासकर।
<laughs> जी हाँ, रोहित भाई लाइन की और मेरी दोनों के मतलब नोकझोंक लगी रहती है, मतलब प्यार वाली नोकझोंक।
हाँ, और सात पॉइंटर भारतीय टीम आगे निकल गई है और जबरदस्त जबरदस्त एक और यहां पे प्रेडिक्शन चाहिए होगी। एक पॉइंट से भारतीय टीम ने लीड ले ली है, सात पॉइंटर। और हम आर्चरी में अक्सर देखते हैं कि एक शॉट मैच डिसाइड कर देता है, और यहां पर कहीं ना कहीं सेवन पॉइंटर लगा दिया। हालांकि भारतीय टीम के पास बारह शॉट्स है, ताइवान की टीम के पास बारह शॉट्स है, तो कहीं ना कहीं भारतीय टीम अब लगातार टेन पॉइंटर्स बुल्स आई कलेक्ट करना चाहेगी।
और तभी हम एक गोल्ड और पक्का कर लेंगे, पुख्ता कर लेंगे। एक पॉइंट के चार पॉइंट से पिछड़ रहे थे हम पिछले सेट से पहले, और यहाँ पर नाइन नाइन और सीधा सात, और उसी के बाद भारतीय टीम अब आगे निकल गई है 112 111 के स्कोर के साथ।
बिल्कुल।
भारतीय टीम हाफ सेट कंप्लीट हो चुके हैं, 12 शॉट्स लगा चुकी है 24 में से दोनों टीमें, और भारतीय टीम का स्कोर 112 चल रहा है, वहीं ताइवान का स्कोर 111 चल रहा है, जो कि भारतीय टीम से एक पॉइंट कम है। तो अब प्रेडिक्शन प्रेडिक्शन दे दीजिए सर <laughs> थोड़ी सी अच्छा दिल से आएगी, चलिए ठीक है।
<laughs> अ, अभी हमें अगर सर ऐसे मत करो, दिल से आएगी। दिल घबरा रहा है कि क्या होगा क्या नहीं होगा। ये पाँच मिनट का खेल और बचा हुआ है, पाँच लास्ट पाँच मिनट के बाद आप जितने व्यूवर्स हैं हमें देख रहे हैं तब तक कमेंट पढ़ लो भाई।
पांच मिनट का गेम है।
हेलो हेलो
हेलो भाई, kabaddi में तो जाला चित्रापल सिंह भाई हम जीत गए, वन साइडेड गेम था, तेईस पॉइंट से हम जीत गए। लेकिन एक और मुकाबला भारतीय kabaddi टीम का दोपहर में डेढ़ बजे होने वाला है, जब जापान के अगेंस्ट खेलेंगे। दीपक भाई कैसे हैं आप? हेलो। सुजीत सिंह भी लाइक जलवा है हमारा भाई, जलवा तो है, चार पॉइंट कलेक्ट किए हैं और एक्सपीरियंस दिखा है, सारे पॉइंट्स एक दो एरर थे, अदरवाइज एक्सपीरियंस दिखाया।
जलवा
और नेक्स्ट राउंड की शुरुआत हो गई है आर्चरी में। भारतीय टीम जो कि पिछड़ रही थी पिछले सेट से पहले, एक पॉइंट से आगे हो गई है और टेन पॉइंटर लगा दिया है, दस या नौ, ये क्लोज कॉल है, ये क्लोज कॉल है, या तो दस होगी या नौ, दस दिया गया है तो भाई दस दिया गया है।
नौ दस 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 जी बिल्कुल,
दूसरे सेट में ताइवान शुरुआत करेगी क्योंकि पहले सेट में भारतीय टीम ने शुरुआत करी थी, तो दूसरा सेट भारतीय टीम क्या वापसी कर पाएगी? और एक और दस पॉइंटर लगा दिया है, वापसी कर ली है मेरे ख्याल से।
और दस दस देख, देखना होगा।
इन इन इनके ऊपर निगाहें होंगी क्योंकि सात पॉइंटर लगाया था ये थर्ड नंबर की आर्चर ने ताइवान की, लीड भी दिलाई थी।
लेकिन इन्हों- इन्होंने लीड दिलाई थी है ना, जो पहला इनका भी हाफ था तो इन्होंने लीड दिलाई थी, तो इनसे एक गलती हुई है, क्या पता आप फिर कर दे। और ये क्या है, अब हमें भी ऐसे ही लगाने होंगे भाई, क्योंकि हम अब रिस्क नहीं ले सकते।
और एक और टेन पॉइंटर लगा दिया है मोहित भाई यहां पर तीन दस,
अगर जीतना तो हम एक पॉइंट की लीड में बरकरार रहेंगे।
बिल्कुल। और यहां से हम तीन बुल्साई क्या भारतीय टीम से देख पाएंगे या नहीं? और पहले में ही नौ, बरा अब बराबर, बस।
नो मतलब हमारी लीड बराबर हो गई अब, दो दस दस के लगेंगे तब भी हम बराबर है ताइवान के, तो बराबर तो चलता रहता है मुकाबला।
बराबर हैं। और गोल्ड मेडल मैच में इतना कंपटीशन तो देखने मिलता है मोहित भाई कि अब वन साइडेड ही हो जाएगा तो फाइनल किस बात का है।
जी बिल्कुल। हाँ, और वो दस लगा दिए हैं, बस एक और दस चाहिए हमें और हम बराबर आ जाएंगे।
दस लगा दिया, बहुत शानदार।
और जो जिसका नाम आप ले रहे थे, जो जी जो टॉप है इंडिया की
ज्योति सुरेखा वेनम रैंक नंबर वन, बिल्कुल। और कल ही इन्होंने गोल्ड जिताया तो मोमेंटम भी इनके पास ही होगा, एक अलग जो कंपोजर होता है, एकाग्रता होती है, वो इनके पास होगी। और दस पॉइंटर लगा दिया इसी के साथ, तो भाई एकदम सटीक प्रेडिक्शन मिलेंगे यहां पर मोहित भाई से।
और दस बराबर की। देखे यार मैं सही प्रिडिक्शन करता हूँ यार। <laughs>
और kabaddi में तो देखने मिलती है आपको, आर्चरी में भी देखने मिलेंगी यहां पर।
बराबर स्कोर
तो 141 141 तीसरे सेट का एंड हो चुका है, पंद्रह शॉट्स लगाए जा चुके हैं और नौ पॉइंट और दस पॉइंटर लगा दिया है एक और बार।
दस पे।
ताइवान के खिलाड़ियों ने ढेर सारा कमेंट करते रहिए, रेड पॉइंट किसने लिए हैं, नवीन, पवन, अर्जुन। जैमिन भाई, सबसे ज्यादा रेड पॉइंट सेकंड हाफ में आकर सचिन तंवर ने लिए हैं। काउंट करके बता देता हूं, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह, तो भाई चौदह पॉइंट लिए हैं सचिन तंवर ने और एक और टेन पॉइंटर लगा दिया है भाई। सब बताता हूं आपको, धीरे धीरे बताता हूं। यहाँ पर धड़कनें तेज हुई बैठी हुई है क्योंकि <laughs> गोल्ड मेडल मुकाबला चल रहा है, इंडियन टीम बराबरी पर है और यहाँ पे ताइवान की अभी स्ट्राइक चल रही है।
प्रेजेंट गेम बता दो
अंकुर भाई, प्रेजेंट टाइम पर अभी गोल्ड मेडल मुकाबला आर्चरी में चल रहा है। हमारी भारतीय महिला team compound match mix team event में खेल रही है और भारतीय टीम 141 पॉइंट पर है।
और दस। तो तो हमें हमें भी तीनों शॉट दस दस के चाहिए।
10-10 के चाहिए और
ये काबिलियत है, जब तभी तो यहाँ तक पहुंचे हैं।
बिल्कुल काबिलियत तो है देखिए मोहित भाई, और कल गोल्ड इसीलिए जीता था क्योंकि काबिलियत काफी ज्यादा है।
ये शायद नौ दिया जाएगा आई थिंक, या दस दिया जाएगा, ये पता नहीं है क्या नौ दिया गया दस दिया गया, दस दिया गया।
हल्का सा भी अगर टच होता है दस दिया गया है, हल्का सा भी टच होता है तो टेन पॉइंटर दे दिया जाता है। तो बुल्स आई एक बार फिर से आर्चर लगाती हुई भारतीय टीम की, अब देखना होगा एक और टेन पॉइंटर।
और एक और दस, बस एक जो आप बोल रहे थे कि इंडिया है,
ज्योति, क्या ज्योति एक और दस मार पाएंगे या नहीं, स्कोर लेवल हो पाएगा पड़ेगा, ऑप्शन नहीं है भाई, ऑप्शन नहीं है यहाँ पे।
और उनको मारना पड़ेगा, उनको मारना पड़ेगा। अगर ये टाई हो जाता तो
आ, अगर टाई हो जाता है तो एक शूट आउट होता है फिर दोनों का, तीन पॉइंट तीन तीन, हाँ नहीं नहीं, तीन ये मारेंगे, तीन वो मारेंगे।
दोनों का, आ, मतलब तीनों में से तीन, तीनों में से कोई भी एक प्लेयर।
तो भारतीय टीम और एक और सुपर टेन लगा दिया है भाई। यहां पर kabaddi में सुपर टेन देखने मिलता है, यहां पर भारतीय महिला आर्चर सुपर टेन पे सुपर टेन लगाई जा रही है और यहां पर कई सारे मौके मिलते हैं सुपर टेन लगाने के, क्योंकि 24 शॉट्स है, 24 में से आप 24 बार भी बुलसाई लगा सकते हैं।
जी
और 171 171 का स्कोर चल रहा है, 18 शॉट्स कंप्लीट हो चुके हैं, 6 शॉट्स और लगने बाकी हैं, तो मतलब मुश्किल से 2-3 मिनट और, और पता चल जाएगा क्या भारतीय टीम के सिर पर एक और ताज सज रहा है या नहीं।
नहीं बिल्कुल।
विमेंस कंपाउंड टीम इवेंट में क्या भारतीय टीम एक और गोल्ड मेडल जीत रही है या नहीं।
अ, शायद पीवी सिंधु का सेमीफाइनल भी है, राइट?
सेमीफाइनल ये हार गई, ये मतलब अपसेट रहा बहुत बड़ा भारतीय टीम के लिए।
हार गई। जो मैंने ये देखा, जो अ, हमारे पुराने प्लेयर थे, धुरंधर प्लेयर थे, वो थोड़े से फीके पड़ते जा रहे।
हाँ फीके पड़ गए बिल्कुल।
एक जैसे मैं जैवलिन थ्रो की बात करूं, चोपड़ा, वो वो इतना कॉन्फिडेंस उनके अंदर कि वो जब भाला थ्रो करते हैं तो वो देखते ही नहीं है, पीछे मुड़ के कभी नहीं देखते हैं, वो अपने हाथ दोनों उठा देते हैं, क्योंकि उनके अंदर इतना कॉन्फिडेंस है कि हाँ मेरा गया।
नीरज चोपड़ा बिल्कुल नहीं देखते, बिल्कुल
जैसे मैंने एशियन गेम में कल देखा कि उन्होंने पीछे मुड़ के नहीं देखा, फेंका अपना पीछे मुड़ के फ्लैग ही लहरा दिया।
हाँ। नहीं देखा, लहरा दिया। और नेक्स्ट राउंड में भारतीय टीम ने एक टेन लगा दिया है।
एक और टेन
स्टार्टिंग में एक बेहतरीन शुरुआत दे दी है नेक्स्ट राउंड की। और नाइन पॉइंटर यहाँ पे कहीं ना कहीं ये एक पॉइंट भारी पड़ सकता है मोहित भाई। नाइन पॉइंटर लगाया है, लेकिन ज्योति क्या टेन पॉइंटर लगा पाएँगे और अपने रिदम को कंटिन्यू कर पाएँगी? देखना इंपॉर्टेंट होगा यहाँ पर। भारतीय टीम क्या एक और सुपर टेन देख पाएगी या नहीं? और एक और टेन लगा दिया है।
टेन
तो चलिए एक सौ नब्बे पॉइंट हो गए हैं 200 पॉइंट हो गए हैं इंडिया के 21 शॉट्स के बाद। दूसरी तरफ़ ताइवान की टीम 171 पर है।
यार ये तो गलती करेंगे अब की बार, दो तीन एक गलती होनी चाहिए इनसे, एक दो ना होने चाहिए, नौ नौ के तीनों शॉट लग जाएंगे तब भी हम लीड कर देंगे।
ये मेरे को लग रहा है कि यहाँ पर और टेन पॉइंटर लगा दिया है 10 पॉइंटर नौ हो जाता, बिल्कुल।
टेन का लगा, थोड़ा सा इधर और लग जाता तो नौ आ जाता, या फिर भी एक नौ लग जाए, दो दस लग जाए तो फिर भी बराबर का मुकाबला होगा ना।
मैं तो मोहित भाई जब ऐसी सिचुएशन पर फंसा होता है तो चाहता हूं कि सामने वाली टीम सात आठ पे मार रहा है, <laughs> नौ दस पे खेलना ही नहीं है, एक पॉइंट का डिफरेंस चाहिए। और एक और टेन लगा दिया है, एक और टेन लगा दिया है यहाँ पर ताइवान ने, एक सौ इक्यानबे हो गया है।
एक और
अगर एक और टेन लगता है, एक और बुलसाई लगता है।
ये ये नहीं नहीं लगेगा सर, आप क्यों टेंशन ले रहे हो
चलिए, तो मोहित भाई ने कह दिया है तो देखते हैं क्या होता है।
यार, हमारी भी सुन लिया करो कभी। हमें <laughs> जितने भी व्यूअर्स देख रहे हैं, सॉरी यार, धक धक हो रही है, आर्चरी का फाइनल मुकाबला चल रहा है, बराबर
ठीक है। और नौ पॉइंटर, शानदार, बहुत ही शानदार, शानदार यहाँ पर प्रिडिक्शन आपको देखने मिल रहे हैं। 200 200 की बराबरी, 200 200 की बराबरी,
दो सौ बराबरी, और यहाँ पर ये तीनों टेन के टेन लगने चाहिए इंडिया के, उसके बाद ताइवान वाले अपने आप गलती कर देंगे।
गलती कर देंगे। और एक टेन पॉइंटर यहाँ पर लगता हुआ भारतीय टीम 210।
टेन,
आखिरी के तीन शॉट्स खेले जा रहे हैं और उसमें से पहला शॉट टेन पॉइंटर लगा दिया है, दूसरा शॉट यहाँ पर खेला जा रहा है। गलती करने की कोई गुंजाइश नहीं होनी चाहिए भारतीय टीम के पक्ष से। और एक और सुपर टेन, एक और टेन पॉइंटर।
एक और टेन,
माफ कीजिएगा, अभी kabaddi का इतना जोश है कि सुपर टेन आ रहा है बार बार, ये सुपर टेन।
सुपर टेन ही आ रहे हैं बिल्कुल।
एक और दस पॉइंटर लगा दिया है ज्योति सुरेखा वेनम को, यहां पर गलती नहीं करनी होगी, फाइनल स्टेज में आके चूक नहीं सकती है ज्योति, जो कि इंडिया की रैंक नंबर वन आर्चर है। इस वक्त पर आर्चरी का इवेंट चल रहा है, गोल्ड मेडल का मुकाबला है, तो एक और टेन, तो भारतीय टीम अब यहां से गोल्ड यहां पर पक्का कर चुकी है।
एक और
और आर्चरी में ताइवान की टीम कहीं ना कहीं जो एक पॉइंट से चूक गई तो भारतीय टीम के सिर पे गोल्ड मेडल आ जाएगा,
एक पॉइंट से भी चूक गई तो हो गया इनका खेल खत्म, एक पॉइंट से जीतेगी, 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 सिर पे नहीं गले पे आएगा यार, हाँ ताज आ जाएगा सिर पे, ताज।
गले पे आ जाएगा भाई, ताज आ जाएगा, क्वीन। और भारतीय टीम के फेवर में चला गया डिसीजन, नाइन पॉइंटर जीत गई भारतीय टीम यहां पे।
जीत गई, जीत गई, बोल दिया एक पॉइंट से जीत गई। <laughs>
अभी दो शॉट्स रहते हैं लेकिन फर्क नहीं पड़ता।
हाँ जीत गई, एक पॉइंट से जीत गई।
भारतीय टीम ने, भारतीय महिला कंपाउंड टीम ने एक और गोल्ड मेडल दिला दिया है भारतीय टीम को यहां पर। और अब फायदा नहीं होने वाला, अब फर्क नहीं है भाई।
अब अब फर्क नहीं, क्योंकि वो एक पॉइंट की कीमत तुम क्या जानो।
अब 11 पॉइंट चाहिए, एक शॉट बचा हुआ है। इंडियन टीम ने एक और गोल्ड मेडल यहां से जीत लिया है, अपने पक्ष में कर लिया है। इसी के साथ एक और मेडल भारतीय टीम के टैली में जुड़ता हुआ asian games 2023 में। और आ, फर्क बिल्कुल नहीं पड़ता मोहित भाई, अब चाहे नौ है नौ, बिल्कुल
और नौ है दस है, मैंने क्या बोला था जीतेंगे। और फिर मिलते हैं आपको डेढ़ बजे आर्चरी में भी हमारा गोल्ड मेडल आया, तो आपको बहुत बहुत बधाई और मिठाई खाओ यार।
मिठाई खाएंगे, ढेर सारा एंजॉय करेंगे। दोपहर में डेढ़ बजे इंडिया का मैच है जापान से kabaddi में और इंडिया का मैच है चाइना से हॉकी में। तो यार ढेर सारा एक्शन आपको यहां पर मिलेगा। इतना सारे लाइक शेयर फॉलो सब्सक्राइब करने के लिए थैंक यू सो मच। एक बार फिर से आपसे दोपहर में मुलाकात होगी, तब तक के लिए धन्यवाद। स्टे ट्यून्ड विद अस। और इंडिया ने एक और गोल्ड मेडल जीत लिया तो दिन की शुरुआत भी।